जय श्री गुरु महाराज जी की जय। राजी है हम उसी में, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। या यो भी वाह वाह है और वो भी वाह वाह है। राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। या यो भी वाह वाह है और वो भी वाह वाह है। कुंदन के हम डले हैं, चाहे तू जब गला ले। कुंदन के हम डले हैं, चाहे तू जब गला ले। बाबर न हो तो हमको, बाबर न हो तो हमको, तू आज आजमा ले। जैसी तेरी खुशी हो सब नाच तू नचा ले, सब छान बिन कर ले, हर तौर दिल जमा ले। राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। या यो भी वाह वाह है और वो भी वाह वाह है।
या दिल से खुश हो अब कर हमको प्यार प्यार। या दिल से खुश हो अब कर हमको प्यार प्यार। या तग खींच जालिम, या तग खींच जालिम, टुकड़े उड़ा हमारे। जीता रखे तू हमको या तन से सिर उतारे। अब तो फकीर आशिक कहते हैं यो पुकारे। राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। यो यो भी वाह वाह है और वो भी वाह वाह है। अब दर पे अपने हमको रहने दिया उठा दे। अब दर पे अपने हमको रहने दिया उठा दे। हम इस तरह भी खुश है, रख या हवा बना दे। हम इस तरह भी खुश है, रख या हवा बना दे। बैठे हैं हम तेरे, चाहे जहाँ बिठा दे। बैठे हैं हम तेरे, चाहे जहाँ बिठा दे। या अर्श पर चढ़ा दे, या खाक में सुला दे। राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है, या यो भी वाह वाह है, यो भी वाह वाह है। राजी है हम उसी में, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा रहे, या यो भी वाह वाह है और वो भी वाह वाह है। राजी है हम उसी में, राजी है हम उसी में, राजी है हम उसी में। कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
वंशी विभूषितकरान् नवनीरदाभात् पीताम्बरात् अरुणबिम्बफलादरोष्ठात् पूर्णेन्दुसुन्दरमुखात् अरविन्दनेत्रात् कृष्णात् परं किमपि तत्त्वम् अहं न जाने। कृष्णात् परं किमपि तत्त्वम् अहं न जाने।
स्वस्ति श्रीगणेशाय नमः। श्रीसरस्वत्यै नमः। श्रीगुरुभ्यो नमः। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं गुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यास ततो जयमुदीरयेत्। नमस्ते शारदे देवी सरस्वती मतीप्रदे वसत्वं मम जिह्वाग्रे सर्वविद्याप्रदा भव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रयविनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। ॐ नमः परमहंसास्वादित चरणकमलचिन्मकरन्दाय भक्तजनमानसनिवासाय श्रीरामचन्द्राय। विश्वसर्गविसर्गादि नवलक्षणलक्षितं श्रीकृष्णाख्यं वरं धाम जगद्धाम नमाम तद्। ॐ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। मुगं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा त्वमहं वन्दे परमानन्दनमाधवम्। कृष्णकन्हैयालाल की जय, भक्तवत्सल भगवान की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, भगवान श्री रामकृष्ण देव की जय, भागवत भगवान की जय, भागवत भक्त भगवान की जय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। नारायण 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 नारायण।
सर्वप्रथम हम पूज्यपाद स्वामी आदि भवानंद जी महाराज जी के चरणों में सश्रद्धेय प्रणाम निवेदित करते हैं। तत्पश्चात Ramakrishna Ashrama Rajkot के अध्यक्ष पूज्यपाद स्वामी निखिलेश्वरानंद जी महाराज जी के चरणों में सश्रद्धेय प्रणाम निवेदित करते हैं। उपस्थित पूज्यपाद प्रभु सेवानंद जी महाराज एवं अन्यान्य सभी सन्यासी महात्माओं एवं विरक्तों के चरणों में सश्रद्धेय प्रणाम निवेदित करते हैं। और जो कोई भी सदृश्य श्राव्य माध्यम से भागवत रसामृत का रसपान कर रहा है, उन सब के हृदय में निवासित उस अनंत अखंड अविनाशी परब्रह्म परमात्मा को मुहुर मुहुर वंदन करके आइए हम भागवत रसामृत में अवगाहन करें। यस्वानुभावमखिलश्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितीर्षतां तमोन्धम् संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्याससूनुमुपयामि गुरुं मुनीनाम्। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। <clears throat> नारायण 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 नारायण। जिज्ञासु ने जिज्ञासा प्रकट की है कि आत्मा की दिव्यता का प्रगटीकरण, आत्मा की उन्नति, वो कृपया उसका स्पष्टीकरण करने का प्रयास करें। हम सत्संग देखते जाएंगे, उसके अंदर में वो बिंदु आता रहेगा, हम विस्तृत रूप से और उसकी चर्चा करते रहेंगे। संक्षिप्त में देख ले तो देखिए, हमारा आत्मा की, हमारे आत्मा की दिव्यता का प्रगटीकरण करना अर्थात हमें हमारे स्वस्वरूप में स्थित रहना। हम अभी देश काल वस्तु में स्थित है। देश क्या है? बोले यह देह।
ये देह कट गया दूसरे सभी से, इसलिए देश में स्थित हो गए। देह की उम्र हो गई साठ, अस्सी, सौ, एक सौ दस, वो काल में कट गए। और हमारा वजन बोले अस्सी किलो है, स्वामी जी सौ किलो है, एक सौ दस किलो है, वो हो गए हम वस्तु में कट गए। तो देश काल वस्तु से <clears throat> कटे बिना हम जब अपने स्वरूप को प्राप्त करें, अभी हम देश काल वस्तु में कट चुके हैं, हम हमारे स्वस्वरूप को प्राप्त करें। स्वस्वरूप है सत्य स्वरूप, ज्ञान स्वरूप एवं आनंद स्वरूप, सच्चिदानंद, और उसका प्रत्येक चैतन्य भिन्न अनुभव हो जाए तो वह है हमारी आत्मा की दिव्यता को प्रकट करना। अभी हमारे में राग द्वेष है, काम क्रोध है, तो राग द्वेष, काम क्रोध इत्यादि उससे हमें निवृत्त होना है। हमारे स्वस्वरूप में कहीं राग द्वेष, काम क्रोध, कोई पक्ष, ये कुछ भी नहीं है। तो जैसे जैसे हमारी आत्मा की दिव्यता प्रकट होती जाएगी, वैसे वैसे हमारे में से ये दुर्गुण दूर होते जाएंगे। काम क्रोध लोभ मोह मद एवं मात्सर्य ये दूर होते जाएंगे। वो है आत्मा की दिव्यता का प्रगटीकरण करना। हम अपने स्वरूप में जैसे ही स्थित होते जाएंगे, वैसे ये सब जो है हमारी वासनाएं वो दूर होती जाएगी। उसी को कहता है स्वस्वरूप में स्थित होना, हमारी दिव्यता का प्रगटीकरण करना आत्मा की। आप कहेंगे आत्मा तो एक ही है, वो तो पहले से ही दिव्य है, उसको क्या प्रकटीकरण करें? बात सही है, उसके ऊपर आवरण हो गया है, वो आवरण को हटा देना बस। ये माया रूपी जो आवरण है, तीन गुण रूपी जो आवरण है, माया त्रिगुणमयी है, सत्व रज एवं तम। तो वो आवरण को फाड़ देना, आवरण का नाश कर देना, आवरण को दूर कर देना। बस। संक्षिप्त में कहे तो यही है आत्मा की दिव्यता का प्रगटीकरण करना। और जैसे जैसे हम साधन मार्ग में अग्रसर होते जाएँगे, वैसे वैसे हमारे में से राग द्वेष, अहमता, ममता, काम क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि धीरे धीरे दूर होते जाएँगे। वो है आत्मा की दिव्यता के प्रगटीकरण की ओर हम अग्रसर हो रहे हैं। अब चले हम आए, अब हम चले हमारे परमहंस शिरोमणि भगवान सुखदेव जी के चरणारविंदों का आश्रय लेकर के एकादश स्कंद के अंदर में आगे का दर्शन करे। उसमें भगवान दत्तात्रेय अवधूत जी आगे समुद्र से, अजगर से क्या सीखते हैं। <clears throat> कल तक तो हमने देख लिया था, कपोत कपोती तक देख लिया था, अब अजगर, तो अजगर से क्या सीखेंगे? ब्राह्मण उवाच सुखमैन्द्रिकं राजन् स्वर्गे नरक एव च देहिनां यद्यथा दुःखं तस्मान्नेच्छेत तद्बुधः। सुखमैन्द्रियकं सुखमैन्द्रिकं राजन स्वर्गे नरक एव च। यहाँ दत्तात्रेय भगवान को भागवत में ब्राह्मण शब्द से बुलाते हैं। ब्राह्मण किसे कहते हैं? जिसने आत्मज्ञान को प्राप्त कर लिया है, जिसने अपनी दिव्यता पूर्ण रूप से प्रकट की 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 है, जिसने अपनी आत्मा की दिव्यता पूर्ण रूप से प्रकट कर ली है, जो अपने स्वस्वरूप में स्थित है उसे ब्राह्मण कहते हैं। जो ब्रह्म को जानता है उसे ब्राह्मण कहते हैं। वैसे भी देखें तो भगवान दत्तात्रेय अत्रि ऋषि के वहां जन्म उन्होंने लिया था, तो अत्रि ऋषि ब्राह्मण थे, उस तरह से भी ब्राह्मण है, लेकिन यहाँ उस ब्राह्मण से उनको उद्बोधन नहीं किया गया है, उनके लिए वह विशेषण का प्रयोग नहीं किया गया है। यहाँ तो वो अपने आत्म तत्व को जानने वाले हैं, अवधूत है, इसलिए उनके लिए ब्राह्मण शब्द का प्रयोग किया गया है। ब्राह्मण उवाच सुखमैन्द्रिकम राजन स्वर्गे नरक एव च।
अब अजगर से क्या सीखा वो भगवान दत्तात्रेय बताते हैं। देखिए, परमार्थ की प्राप्ति के लिए व्यक्तित्व के चरम माने व्यक्तित्व के विकास की चरमोत्कृष्ट अवस्था, जिसे हम लोग कहते हैं निरपेक्षता, उसका वर्णन कर रहे हैं। परमार्थ की प्राप्ति के लिए व्यक्तित्व के उत्कर्ष की जो चरम सीमा है, और वो क्या है? निरपेक्षता। उस निरपेक्षता का इसमें वर्णन आता है। और कहते हैं, देखिए, भौतिक जगत के अंदर में हमारे दृष्टिकोण से जो उन्नति होती है, भाई हमने मकान बनवाए, संपत्ति इकट्ठा की, पद प्रतिष्ठा ख्याति विख्याति हुई, अनेक संबंधी हुए, स्वजन हुए, मित्र हुए, तो जो भौतिक दृष्टि से जो उन्नति होती है, भाई इतनी बड़ी कुर्सी पर बैठे हैं, पद पर बैठे हैं इत्यादि, वो सब पारमार्थिक दृष्टि में वो सब की कोई कीमत नहीं है। पारमार्थिक दृष्टि से वो सब नगण्य है, क्योंकि ये जगत तीनों काल में मिथ्या है एक तरह से। अब इसका गलत अर्थ मत कीजिएगा कृपया करके। बोले ये मायामय जगत है, इस मायामय जगत में तुम कुछ भी प्राप्त करो। जो अभी अभी देखा था कल परसों, मुर्दे पर कितने भी माला चढ़ाओ वो तो आखिरी में मुर्दा ही है ना। तो इस जगत में हम कुछ भी प्राप्त करें या कुछ भी खो दे, उसकी कीमत अवधूत के लिए नहीं होती है, क्योंकि वो नानात्व नहीं देख रहा है, वो केवल अपना स्वरूप ही देख रहा है, अत्र तत्र सर्वत्र। वो भी बहुत्व में नहीं है, वह एकत्व में है। तो बोले भौतिक दृष्टि से जो अभी हमारी उन्नति होती है, नाम यश कीर्ति पद प्रतिष्ठा ख्याति विख्याति स्वजन बांधु बांधव इत्यादि की, बोले पारमार्थिक रूप से उसकी कोई कीमत नहीं है। परमार्थ की यात्रा में वो सब नगण्य है। महात्मा लोग कहते हैं कि देखो भाई, मुर्दे पर तुम कितनी भी माला चढ़ा दो, वो आखिरी में मुर्दा ही रहने वाला है। तो ये जगत जो है वो अनित्य है। इसलिए श्री रामकृष्ण देव कहते हैं हृदय को, हृदय जगत यदि सत्य होता तो मैं कामार पुकुर को सोने से मढ़ देता, सुवर्ण से मढ़ देता।
ये जगत तीनों काल में सत्य नहीं है। कैसे सत्य नहीं है? मायामय जगत है, सतत परिवर्तनशील जगत है। अनित्यम असुखम लोकम इमं प्राप्य भजस्व माम। ये जगत अनित्य है, असुख देने वाला है। जब तुम्हें ऐसा जगत प्राप्त हुआ है तो हे भारत, हे पार्थ, तुम सदैव मेरी भजना करो, भगवान कहते हैं। ओके, ओ अर्जुन, तुम सदैव मेरी भजना करो। तो कहते हैं ये जगत सतत परिवर्तनशील है, अनित्य है। इसी इसी तरह से संसार में जिन चीजों को बड़ा जाना जाता है उसकी परमार्थ में कोई कीमत नहीं होती है। देखिए, हम संसार में कहेंगे भले हम कोई राष्ट्र के मुखिया है या गांव के मुखिया है या शहर के मुखिया है या प्रांत के मुखिया है या कोई बहुत बड़ी कंपनी के मालिक है, इत्यादि इत्यादि। परमार्थ के यात्री कहे गए, हम बाहर का निर्माण करने नहीं आए, हम तो भीतर का निर्माण करने आए हैं। इसलिए कहा कि संसारी बाहर का निर्माण करता है और सन्यासी भीतर का निर्माण करता है। सन्यासी सोचता है जितने बाहर के संपत्तियां आती है, धन, पद, प्रतिष्ठा, ख्याति, विख्याति, उतने ही हम अधिक फंसते जाते हैं। उसी के कारण दिमाग में, मस्तिष्क में तनाव रहता है। आप लोगों ने देखा होगा, जब ज्यादा अधिक धन आता है तो कहां पर उसका पूंजी निवेश करना है, कौन सी जगह रखे, कहां रखे, डूब जाएगा तो क्या होगा या कोई लूट जाएगा तो क्या होगा, कितनी सारी चिंता होती है। और यदि जितना चाहिए उतना ही सफिशिएंट है बस, तो देखिए कोई इतना मानसिक तनाव नहीं रहता है। उसका अर्थ ऐसा नहीं है कि हम ऐसा कहते हैं कि आपके पास जो कुछ है वो सब उड़ा दीजिए या निकाल दीजिए। आप अपनी सुविधा के अनुसार, आप अपनी आवश्यकता के अनुसार रखिए जो आपकी आवश्यकता है। बाकी का सब बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के लिए नारायण भाव से दूसरों की नारायण रूप से पूजा करके उसका सदुपयोग कीजिए। अन्यथा वही धन हमारे लिए दुख का कारण बनता है, वही पद हमारे लिए आनंद की जगह दुख का कारण बनता है, वही प्रतिष्ठा हमारे लिए दुख का कारण बनती है।
तो व्यवहारिक बातों से संसार में हम जिन जिन को बड़ा मानते हैं, यदि हम उसके भीतर घुसेंगे तो हमें पता चलेगा केवल पोलम पोल है। आप सोचते होंगे संसार में सबसे बड़ी तकलीफ यही है कि हम दूसरे को सुखी देख करके स्वयं को दुखी समझ लेते हैं। दूसरों के महल को देख करके हम हमारी कुटिया तोड़ देते हैं। सोचते महल में ही आनंद है, कुटिया में आनंद नहीं है। आनंद ना महल में है ना कुटिया में है, आनंद तो हमारी वृत्ति में है। आनंद वो मन की एक अवस्था है। आनंद कोई व्यक्ति, वस्तु और घटना में नहीं है। तो हम दूसरों के महल देख करके हमारी कुटिया तोड़ देते हैं, दूसरों की परिस्थिति देख करके स्वयं को जो प्राप्त हुई परिस्थिति है उससे हम असंतुष्ट हो जाते हैं और फिर दुख भुगतते हैं। कई लोग तो कहते रहते हमारा कुछ हुआ ही नहीं स्वामी जी। अरे क्या हुआ नहीं, क्या हुआ नहीं कहते हो, कुछ करो, कुछ किया भी तो है आपने क्या? प्राणपण से कहीं पर भी कुछ चेष्टा की है? They behave and they talk always like a dump of depression, you know. जीवन में ये शब्द मत आने दीजिए, मेरा क्या होगा, मेरा कुछ हुआ ही नहीं। अरे मेरा कुछ हुआ नहीं, ये सचमुच यदि तुमको बोध है तो करने के लिए प्रयास कीजिए। अपने आप को सकारात्मक में, सकारात्मकता, सकारात्मकता में डालिए। अपने आप में सकारात्मक विचारों को प्रोत्साहित कीजिए और जितने नकारात्मक विचार है उनसे दूर रहिए, साधन कीजिए, अपने आप को प्रज्वलित कीजिए तप में, सत्संग में, भगवत कथा में। हम कुछ करेंगे नहीं और केवल बूम लगाते रहेंगे, वो सर्वथा अनुचित है, अशोभनीय है। तो बोले संसार में जिन जिन बाबतों को हम बहुत बड़ी बड़ी समझते हैं, पद मिला, प्रतिष्ठा मिली, ख्याति मिली, विख्याति मिली, संपत्ति मिली, स्वजन मिले, मित्र मिले, परमार्थ की दृष्टि से वो कोई बड़ी चीज नहीं है। यह है अवधूत का दृष्टिकोण। संसारी मनुष्य को यह समझना चाहिए कि महात्मा लोगों का दृष्टिकोण जगत के प्रति क्या होता है।
कोई फूलों उछाले व जुतियों से मारे, निंदा स्तुति सहाले, बैठे हैं मस्त प्यारे। श्री रामकृष्ण देव के पास कुछ भी नहीं है, फिर भी वो आनंद में है। महात्माओं के पास कुछ नहीं होता है, पहनने को कौपिन भी नहीं होती, दिगंबर होते हैं, फिर वो सर्वथा आनंद में है। और ऐसे ऐसे लोग देखे करोड़ों रुपयों के महल में रह रहे हैं, लेकिन आनंद नहीं है, दुखी है। खाने को अनेकों प्रकार के व्यंजन है, लेकिन आनंद नहीं है। सदैव मानसिक उद्वेग में, मानसिक दबाव में, मानसिक तनाव में रहते हैं। तो बोले अब मैंने अजगर से क्या सीखा? अजगर जो है देखा होगा कहीं जाता नहीं है इतना ज्यादा, जब बहुत भूख लगती है तभी शिकार कर लेता है। वो स्वयं कुछ उद्धृत करता नहीं है कर्म करने के लिए, उद्धृत होता नहीं है। तो बोले मैंने अजगर से यह सीखा, अर्थात यहां पर अजगर के जैसा तमोगुण में रहने की बात नहीं है। हाँ, हम स्पष्टीकरण करेंगे। उसका अर्थ यह नहीं कि अजगर बन करके हम बै-, हमें बैठ जाना चाहिए। अजगर बन करके बैठने के लिए बहुत बड़ी तपस्या की आवश्यकता रहती है। वो बहुत ऊंची स्थिति वाले ही बैठ सकते हैं। देखिए एक सामान्य उदाहरण कहें, आप लोगों ने सुना होगा, अनुभव भी किया होगा। एक युवान लड़का बहुत मेहनत था, मेहनत कश था, अपने बल पर उसने अच्छा अपना साम्राज्य खड़ा किया है व्यापार का। अब एक दिन हुआ, चलो थोड़ा हिमालय भी देख आवे। लोग कहते हैं हिमालय में बहुत सुंदर कुदरती प्राकृतिक सौंदर्य है, चलो देख आवे। एक सप्ताह की छुट्टी लेकर के गंगोत्री की ओर गया। वहां पर उसने देखा एक महात्मा चट्टान पर चुपचाप सोए हुए हैं। सुबह में देखा है कि महात्मा लेटे हुए हैं। दोपहर के बाद दिन दोपहर में देखा तो महात्मा लेटे हुए हैं। शाम को देखा तो महात्मा बैठ करके चिंतन कर रहे कुछ। एक दिन गया, दो दिन गया, वो देख रहे कि महात्मा वहीं बैठे हुए हैं। और वो अगल बगल के प्राकृतिक सौंदर्य को देख करके उस महात्मा के पास आता है और कहते हैं, महात्मा जी क्या बात है, आप कुछ करते क्यों नहीं है, चुपचाप यहां किस लिए बैठे हैं?
क्यों कुछ कार्य नहीं करते? और आप हैं अट्टे कट्ठे, आपकी सभी इंद्रियाँ सक्षम है, आप इतने वृद्ध भी नहीं दिखाई दे रहे हैं, मुश्किल से आपकी उम्र 45 की लगती है, अच्छे खट्टे हैं, तो आप कुछ काम क्यों नहीं करते हैं? युवक ने जाकर के बहुत बड़ा प्रवचन दिया अपनी बुद्धि के अनुसार महात्मा को। महात्मा चुपचाप सुन रहे हैं, कुछ उत्तर नहीं दे रहे। उस युवक को कहा, देखो बेटा एक काम करो। बोले बोलिए महाराज, हम तुम्हारे सब प्रश्नों का उत्तर देंगे, तुम थोड़ा बैठ जाओ यहाँ। बिठा दिया। बोले आप बोलिए महाराज जी। बोले बस बैठे रहो, बैठे रहो। तो बोले मुझे उत्तर मिलेगा? बोले हाँ मिलेगा, तुमको उत्तर चाहिए ना? बोले हाँ जी हमें उत्तर चाहिए। बोले बैठ जाओ। बिठा दिया उसको। बोले पहले बैठ जाओ शांति से, कुछ हलन चलन नहीं करना है। बोले ठीक है। पांच मिनट बैठा, दस मिनट बैठा, बाद में शरीर खुजलाने लगा, इधर उधर देखने लगा। बीस मिनट आधा घंटा वो बोले महाराज जल्दी बोलिए, अब हमसे बैठा नहीं जाता है, ये क्या है? महात्मा कहते अरे बैठो तो सही। बोले <coughs> नारायण, अब हमसे बैठा नहीं जाता है जी। बोले तुम आधा घंटा भी ठीक से बैठ नहीं पाए हो, दस मिनट भी ठीक से बैठ नहीं पाए हो, तुम देख नहीं रहे हो हम कुछ भी हलन चलन किए बिना आराम से यहाँ चुपचाप बैठे हैं, क्या तुम ये कर सकते हो? बोले महाराज ये तो आप तमोगुण के कारण बैठे हैं। तो महाराज कहते यदि तमोगुण के कारण बैठता मैं तो तुम तो तमोगुण में नहीं हो, तुम्हारा तो यही कहना है कि हम तमोगुण में नहीं है, तो आप क्यों इतने पांच मिनट में तो पूरा बदन खुजलाने लगे, खड़े हो गए बीस मिनट के अंदर में और कहने लगे कि अब बैठा नहीं जाएगा। हम तमोगुण में होंगे तो इस तरह से बैठेंगे नहीं, हम चुपचाप शांत प्रकृति से बैठे हैं, आप उतना भी नहीं बैठ पाते हैं। बोले अपनी मन की चंचलता को कम करो। हमारे भीतर में जो रजस होता है वो हमें एक शांत चित्त से बैठने नहीं देता है। दस मिनट हुई तब तक तो दस बार आंख खोल देंगे, कितने बजे कितने बजे करके। हम शांत चित्त से बैठ नहीं पाते हैं। एक महात्मा ने बहुत सुंदर कहा कि देखिए हम लोग जो सुबह में उपासना करने के लिए बैठते हैं, जप ध्यान करने के लिए, वो क्या है? हम बैठने का अभ्यास कर रहे हैं। अपने आप को बैठने का हम अभ्यास करवा रहे हैं, एक आसन में बैठने का।
समझ लीजिए। तो बोले अजगर की तरह पड़े रहना मानिए ऐसा मत सोचिए कि तमोगुण में बैठ करके पड़े रहना है। तमोगुणी व्यक्ति भी ज्यादा बैठ नहीं पाता है, रजोगुणी तो बैठ ही नहीं पाता है, क्योंकि हमारे भीतर में जो रजोगुण है वो हमें कोई ना कोई कार्य करने के लिए उद्धृत करता है। इसलिए कहा सुखमैन्द्रिकम राजन स्वर्गे नरक एव च। बोले शरीरधारियों को इंद्रियों से ही सुख मिलता है, और इंद्रियों का, इंद्रियों से जो भोग भुगतते हैं उनके संस्कार से उनको सुख मिलता है। ध्यान से श्रवण किया जाए, शरीरधारियों को इंद्रियों से सुख मिलता है और इंद्रियों में जो भोग किए जाते, इंद्रियों से हम जो भोग करते हैं उनके संस्कार से सुख मिलता है। अब इसका हम दो भाग कर दें। एक भाग है शब्द स्पर्श रूप रस गंध, इन सबसे प्राप्त होने वाला सुख, और दूसरा सुख है अपने बाहर की चीजों को नेत्रों के द्वारा मन में बिठा बिठा करके उसका मन से भोग करना। दो चीज समझ लीजिए। एक हो गया आनंद, शब्द स्पर्श रूप रस गंध। कल हमने देखा था संसार में अधिक जो आनंद है वो केवल स्पर्श और मन से ही प्राप्त होते हैं। तो ये हो गया एक आनंद। और दूसरा क्या है, हम हमारे नेत्रों से और सुनी हुई चीजों को, सुनी हुए वाक्यों को अपने मन में बैठा करके मन से हम उसका उपभोग करते रहते हैं। इंद्रियों से बाहर चीजों जो है उसको देख देख करके आंख बंद करते हैं और भीतर उसका रस लेते रहते हैं। बोले बाहर वाली वस्तु चली भी जाए, शब्द स्पर्श रूप रस गंध चली भी जाए, लेकिन भीतर वाली वस्तु रहती है। अब बोले भीतर वाली वस्तु भी तो ऐन्द्रिक है ना, क्योंकि जो हमने नेत्र के द्वारा बाहर जो, जो था उसको नेत्र के माध्यम से हम हमारे हृदय में लाए और उसका आस्वादन कर रहे हैं। अंत में वो भी तो ऐन्द्रिक ही हुआ, इंद्रियों के द्वारा प्राप्त हुआ है, उसमें भी इंद्रियों के ही संस्कार है। बोले है तो इंद्रियों के संस्कार। बोले ये इंद्रियों से होने वाला जितना भी सुख है जितना भी सुख इंद्रियों को, इंद्रियों से होने वाला होता है और प्राणी जितना भी सुख प्राप्त करते हैं इंद्रियों से, यह कैसे है? बोले, यथा दुख देही नाम यद्यथा दुखम तस्मान्नेच्छत तस्मान्नेच्छेत तदबुध। बोले, जितना इंद्रियों से मनुष्य सुख प्राप्त करता है, बोले, यथा दुख, जैसे दुख मिलता है वैसे ही सुख भी मिलता है। इंद्रियों से हमें जैसा दुख मिलता है वैसा सुख भी मिलता है। अभी अभी हमने देखा कि ये इंद्रियों से होने वाला जितना सुख है यह कैसे मिलता है? बोले जैसे दुख मिलता है वैसे ही सुख मिलता है। सुख और दुख दोनों इंद्रियों से ही प्राप्त होता है। बोले उसका तात्पर्य स्पष्टीकरण, तो बोले मतलब यह हुआ कि जैसे हम दुख पाने के लिए कोई साधन नहीं करते हैं, किसी को दुखी होने की इच्छा नहीं है। यदि पता चलता है कि भी हम दुखी होने वाले हैं तो हम परहेज करते हैं ताकि दुख ना आए। कोई दुख की इच्छा नहीं करता है, कोई दुख पाने के लिए साधन नहीं करता है। मालूम पड़ जाता है, ज्ञात हो जाता है कि दुख आने वाला है तो उससे हम परहेज करते हैं कि दुख ना आवे। फिर भी कहीं ना कहीं से हमारे पास दुख आ ही जाता है, उसको कोई रोक नहीं सकता है। सुख के लिए तो हम सब चेष्टा करते हैं, लेकिन दुख के लिए हम लोग कोई चेष्टा नहीं करते हैं। दुख के दुखी न हो उसके लिए तो हम परहेज करते हैं, दुखी न हो उसके लिए हम न जाने कितने उपाय करते हैं। समझिए, दुखी होने के लिए हम कोई साधन नहीं करते हैं, फिर भी न जाने कहां से दुख आ ही जाता है हम सबके जीवन में। तो बोलिए दुख भेजने वाला कौन है, कौन? तो बोले थोड़ा चिंतन करो, जो हमारे पूर्व कर्मों का फल दे रहा है। पाप का फल ताप है, याद रखिए। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। तो पाप का फल क्या है? ताप। इसलिए कहा जो तुम्हारे पूर्व कर्मों का फल दे रहा है, क्योंकि हमारे भूतकाल ने हमारा वर्तमान बनाया है, हमारा वर्तमान हमारा भविष्य बनाएगा। तो बोले जो तुम्हारे पूर्व कर्मों का फल दे रहा है, वही तुम्हारे न चाहने पर भी, तुम्हारे कितनी भी मना करने पर भी, तुम्हारे कितने भी परहेज करने पर भी, तुम्हारी कितनी भी सावधानी से बरत दे, बरतने पर भी तुम्हारे पास दुख पहुंचा देते हैं। हम सावधान भी रहते हैं दुख ना आए, परहेज भी करते हैं, पता भी चल जाता है कि दुख आने वाला है तो हम उसके लिए साधन नहीं करते हैं, दुख दूर करने के लिए साधन करते हैं, लेकिन दुख को पाने के लिए कोई साधन नहीं करता है। बोले फिर भी कहीं ना कहीं से दुख आ जाता है, वो कौन भेजता है? बोले हमारे पूर्व जन्म के कर्म, कर्मों का फल, हमारे पूर्व जन्म के कर्मों का फल जो दे रहा है वही हमारे न चाहने पर भी, मना करने पर भी, परहेज करने पर भी, सावधान रहने पर भी वह दुख हमारे पास पहुंचा देता है। और दुख आता है कैसे? बोले हमें मालूम भी नहीं पड़ता है और दुख आ जाता है। तो जो दुख पहुंचना, पहुंचाने में इतना समर्थ है, इतना सावधान है, ठीक टाइम पर दुख आता है, दुख पहुंचाने में इतना समर्थ है, सावधान है, वह क्या जब हमारे पूर्व कर्म का फल सुख आवेगा तो क्या उसको वो दबा देगा? बोले बिल्कुल दबाएगा नहीं। बोले जरूर जब पूर्व कर्म के, पूर्व जन्म के, पूर्व कर्म के पुण्य का फल प्रकट होगा सुख के रूप में, तो वो हमें अवश्य सुख दे देगा। भले हम सुख के लिए चाहना करते हैं, फिर भी समय आने पर वो ठीक हमें सुख दे देगा। तो बोले ऐसी स्थिति में जब सुख और दुख की जिम्मेवारी लेकर एक बड़ा सावधान, बड़ा बुद्धिमान, बड़ा तजज्ञ, बड़ा शक्तिशाली कोई बैठा हुआ है, तो फिर तुम सुख और दुख के लिए चिंता काहे को कर रहे हो? जो ठीक समय आने पर हमें दुख भेजता है और जो ठीक समय आने पर हमें सुख भेज देता है।
ऐसा कोई महान शक्तिशाली बुद्धिमान समर्थ व्यक्ति बैठा हुआ है, फिर तुम सुख दुख की चाहना काहे को रख रहे हो? और जीवन में किसी को सदैव दुख नहीं मिलता है। ये तो चेन के मुताबिक है, साइकिल की जो चेन होती है कड़ी, बस घूमती रहती है। सुख के बाद दुख, दुख के बाद सुख। मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुख दुखदा आगमा पायिनो नित्या स्थान स्थितिक्षस्व भारत। बोले सुख और दुख के लिए जो एक बहुत बड़ा बुद्धिमान शक्तिशाली धीर सावधान व्यक्ति बैठा हुआ है, तब आप इतनी चिंता काहे को करते सुख दुख के लिए? अब खूब हंसो, अब खूब हंसो, रोते हो इस विध क्यों प्यारे, हंसते के साथ हंसे दुनिया, रोते को कौन बुलावे रे। सब हालत में सब रंगत में, जन में बन में एकांत ही में, समरागन में बैरागन में, आनंद मगन डुलना प्यारे। बोले दिन में तुम्हें कितनी बार दुख और कितनी बार सुख वो भेज देता है। किसी ने अपमान कर दिया तो दुखी हो गए, कोई अनिच्छनीय घटना घटित हो गई तो दुखी हो गए, कोई स्वजन के <coughs> नारायण स्वजन के शरीर चले जाने का समाचार मिला तो दुखी हो गए, और कुछ प्राप्त हो गया, अचानक पद मिला, पदवी मिली, बढ़ोतरी हुई, लक्ष्मी मिली, धन मिला, प्रतिष्ठा मिली, हमारे चाहने वाले हमारे पास आ गए अचानक। तो बोले जो दिन में तुम्हें कितनी बार दुख भेजता है और कितनी बार सुख भी भेजता है, सो सुख को उसके ऊपर छोड़ दो, उसकी इच्छा मत करो। तुम सुख को उसके ऊपर छोड़ दो, तुम सुख की इच्छा मत करो। सुख दुख के रहस्य को जानने वाले पुरुष जो है वो उसके लिए कभी कोशिश करते नहीं है, वो कभी प्रयत्न नहीं करते हैं, क्योंकि जिस रास्ते से दुख आता है उसी रास्ते से सुख भी आता है।
बोले, चेतन की प्रधानता से उसको हम ईश्वर कहते हैं और जड़ता की प्रधानता से उसे हम प्रारब्ध कहते हैं। चेतन की प्रधानता से उसे ईश्वर कहते हैं और जड़ता की प्रधानता से उसे हम प्रारब्ध कहते हैं। बोले, अजगर से मैंने यह सीखा कि चाहे कभी मीठा ग्रास मिले या कड़वा ग्रास मिले, चाहे पूर्ति मात्रा में मिले या अपूर्ण मात्रा में मिले, कैसे भी मिल जाए, हमें संतुष्ट रहना है। थोड़ा मिले या ज़्यादा मिले, हमें जो कुछ मिला है वो ईश्वर इच्छा से अथवा प्रारब्ध के अनुसार हमारे पास आ मिला है, उसे में हम संतोष कर ले। इसलिए कहते हैं ना, हमें जो कुछ मिला है वो हमारे लिए सर्वश्रेष्ठ है। Do not cry over the situation, do not brood over the situation. परिस्थिति के ऊपर रोना नहीं है, परिस्थिति के ऊपर दुख प्रकट नहीं करना है, असंतोष प्रकट नहीं करना है। हमें मालूम नहीं है जिसने दुख भेजा है, जिसने वो परिस्थिति भेजी है, वो हमारे कर्मों के फल के अनुसार हमारे मंगल के लिए भेजी है। तो परिस्थिति के ऊपर हमें रोना नहीं है, परिस्थिति के अंदर में हमें उसका सुख बोध नहीं करना या दुख बोध नहीं करना है। जो कुछ हमें मिला है हमारे लिए वो श्रेष्ठ है, चाहे जैसा भी हो। पहले ये हमारे मन में हम सिद्धांत बना दे। बोले भोग, बोले देखो जीवन के अंदर में तुम भोग के लिए व्याकुल मत हो। जीवन में भोग करने के लिए व्याकुल होने की कोई आवश्यकता नहीं है। मनुष्य को रोटी ही चाहिए ना, हम सबको दो रोटी, मानी जो रोटी दाल सब्जी चावल जो सिंपल सादा भोजन है, उससे मनुष्य का पेट भर जाता है। हमारे में असंतोष तब आता है, बोले ना हमें ऐसी रोटी चाहिए, घी में डुबोई हुई चाहिए, सब्जी इतनी इतनी चाहिए, ऐसी ऐसी सब्जी चाहिए, ऐसे ऐसे चावल होने चाहिए, ऐसे ऐसी दाल होनी चाहिए, ऐसे ऐसी मिठाई रखी होनी चाहिए, तब जाकर के हम खाएँगे। तो बोले इसी के कारण मनुष्य अपने स्वयं के लिए दुख उत्पन्न कर लेता है कि मैं, मुझे ऐसा ऐसा चाहिए। इसलिए देखिए, अजगर को यदि भोजन न मिले कुछ दिन, तो कई दिनों तक वो सोता रहता है।
बोले, अजगर के समान कर्म के द्वारा अथवा ईश्वर के द्वारा जो कुछ भेजा गया है हमको, उसी का हम भोग करें। अभी अभी हमने देखा, चेतन की प्रधानता से उसे ईश्वर कहते हैं और जड़ता की प्रधानता से उसे प्रारब्ध कहते हैं। तो हमारे कर्मों का फल प्रारब्ध के अनुसार या ईश्वर ने जो कुछ हमको भेजा है हमारे लिए, वो हमारे लिए श्रेष्ठ है। महात्मा लोग समझाते हैं, परिस्थिति पर रोने की आवश्यकता नहीं है। ईश्वर ने मुझे जो कुछ भी परिस्थिति दी है वो मेरे लिए श्रेष्ठ है, उसमें से मुझे अपने स्वयं का रास्ता निकालना है। दुखदायी परिस्थिति है तो कोई चिंता नहीं, भगवान ने मुझे वैराग्य प्राप्त करने के लिए वो परिस्थिति भेजी है। और सुखदायक परिस्थिति मिली है, इंद्रियों के अनुकूल परिस्थिति मिली है, तो समझना है कि अभी भगवान ने मुझे बांधने की शुरुआत कर दी है। सुख हमें बंधन में डालता है, दुख हमें वैराग्य प्रदान करता है। तो बोले मन में शक्ति है, इंद्रियों में शक्ति है, शरीर में भी शक्ति है, लेकिन फिर भी शरीर को निष्क्रिय किए हुए बैठे हैं। कौन? बोले दत्तात्रेय अवधूत जी। अजगर से वो वह यह सीखते हैं, स्वयं निष्क्रिय हुए होकर के बैठे हैं। क्यों? क्योंकि मुझे मेरे प्रारब्ध के अनुसार या ईश्वर जो भी मुझे भेजेगा मैं उसी में संतुष्ट रहूंगा, चाहे मीठा हो, कड़वा हो, खट्टा हो, तीखा हो, तुरा हो, कैसा भी हो, अल्प मात्रा में हो या पूर्ति मात्रा में या विपुल मात्रा में हो। देखिए, हमारे शरीर में काम करना बहुत आसान है, लेकिन चुपचाप बैठे रहना बहुत कठिन है। बोले महाराज कितने सारे लोग ऐसे हैं नठन्ने निकम्मे होकर के घर में बैठे रहते, बोले कोई काम करने नहीं जाते, तो क्या वो अवधूत दत्तात्रेय की तरह हो गए? बोले कतई नहीं, वो तो जड़ता में तमोगुण में आबद्ध हो चुके हैं। अवधूत दत्तात्रेय उस कक्षा के नहीं है। अवधूत दत्तात्रेय ने तो सत, तमोगुण, रजोगुण एवं सत्वगुण तीनों गुणों के पार करके अपने स्वरूप में वो स्थित है। वो कोई जड़ता में स्थित नहीं हुए हैं, आलस्य में स्थित नहीं है, प्रमाद में स्थित नहीं है, वो वो अपने स्वस्वरूप में स्थित है। सब समय वो आनंद है, उनमें भीतर का आनंद है। जो नठन्ने हैं, निकम्मे हैं, उनको उनके जो चाहने चाहना है उसको मत दीजिए, फिर देखिए कितना तूफान मचाते हैं। तो यहां उनकी बात नहीं है।
या तो उस अवधूत की बात है जो तीनों गुणों को पार कर चुके हैं, जो अपने स्वरूप में स्थित है। कैसा भी मिल जाए, कितना भी मिल जाए, किस तरह से भी मिल जाए, उसमें संतुष्ट है। प्राप्त प्राप्ते समबुद्धि ने संयम उरमा राजे रे। रंगदूत महाराज लिखते हैं, जिसको प्राप्त एवं अप्राप्त की बुद्धि ही नहीं है, मुझे ये प्राप्त करना है और अभी मुझे ये अप्राप्य है, वो बुद्धि ही नहीं है। बोले, ना कुछ प्राप्त करना है, ना कुछ खोना है हमें। हम हमारे में ही मस्त है। हमो मन मौजी फरनारा, हमो ने बांधनारु कुण, सदा निह संगिने न्यारा, जगत ने मान नारा तृण। रंगवधूत महाराज का ये भजन है। तो कहते हैं हम संसार के अंदर में जिस पदार्थों को बहुत महत्व देते हैं, अवधूत, परमहंस लोग, महात्मा लोग, उसको कतई महत्व नहीं देते हैं। महात्मा लोगों में प्राप्त एवं अप्राप्त वाली बुद्धि होती ही नहीं है कि मुझे ये प्राप्त करना है और ये ये चीज़ मेरे लिए अभी अप्राप्य है। उनमें वो भेद बुद्धि ही नहीं है। बोले, काम करना आसान है, लेकिन निकम्मा होकर के बैठना अर्थात क्या? अवधूत की तरह बैठा, बैठना, तीनों गुणों का, तीनों गुणों का अतिक्रम करके अपने स्वस्वरूप में बैठना, वो बहुत ही कठिन है। ये अवधूत लोग कोई तमोगुण में रह करके बैठते नहीं है, निकम्मे नठन्ने नहीं है वो। ये मत समझिए कि हम जो लोग दो तीन घंटा आलस्य में पड़े रहते हैं, वैसे ही अवधूत लोग ऐसा अभ्यास कर लिए हैं, दो तीन घंटे की जगह बोले चौबीसों घंटा वो आलस्य में पड़े रहते हैं। जी ना, बिल्कुल नहीं। वे तो तमोगुण, रजोगुण और सत्वगुण तीनों गुणों का अतिक्रम करके अपने स्वस्वरूप में स्थित हो चुके हैं। इसलिए महात्मा लोग समझाते हैं, बहुत सुंदर सिद्धांत है अवधूत की स्थिति को समझने के लिए। बोले जीवन मुक्त किसे कहते हैं? आता है ना, तुरीयानंद जी महाराज कहते हैं, जीवन मुक्ति सुख प्राप्ति हेतवे जन्म धारितम आत्मना नित्य मुक्तेन न तो संसार काम्यया। जीवन मुक्ति का सुख प्राप्त करने के लिए ही आत्मा ने शरीर धारण किया है, न कि संसार की कामनाओं के लिए।
तो बोले जीवन मुक्ति किसको कहते हैं? जीवन मुक्त किसे कहते हैं? बोले जो सुषुप्ति में, अब तीन अवस्थाएँ हम जानते हैं, जागृत, स्वप्न एवं सुषुप्ति। <clears throat> नारायण। जागृत अवस्था अर्थात हम अभी सब लोग बैठ करके श्रीमद् भागवत महापुराण का श्रवण कर रहे हैं, ये जागृत अवस्था है। जागृत अवस्था में हम कार्य कर रहे हैं, कुछ भी हो, कार्यालय का, धंधा का, गृह का, खेत में कोई भी कार्य हो, ये जागृत अवस्था में। स्वप्नावस्था में दोपहर में तंद्रा दिन होते हैं या रात्रि में शयन करने जाते हैं, तो वो स्वप्न आता है, वो स्वप्नावस्था। और सुषुप्ति बोले ऐसे गाढ़ निद्रा में चले गए, हमें कुछ पता चलता नहीं है। तो बोले जीवन मुक्त किसको कहते हैं? बोले सुषुप्ति अवस्था में स्थित होकर जो जागता रहता है। अब सुषुप्ति अवस्था में कोई जागता नहीं है। दोनों ये वाक्य को ध्यान से श्रवण कीजिए। सुषुप्ति अवस्था में स्थित होकर जो जागता रहता है, सुषुप्ति में कोई जागता है? यदि जागता होता तो उसको सुषुप्ति बोलते ही नहीं। बोले सुषुप्ति में तो हमारे नाम से कोई चिल्लाता है फिर भी हमें सुनाई नहीं दे रहा है। तो यहां कहने का तात्पर्य क्या है? जो सुषुप्ति में स्थित होकर के जागता रहता है, बोले माने जैसे सुषुप्ति में प्रपंच की प्रतीति नहीं होती है। सुषुप्ति में हमें प्रपंच की प्रतीति नहीं होती है, बिल्कुल नहीं होती है। प्रपंच दिखाई नहीं देता है सुषुप्ति में पूर्ण रूप से। तो सुषुप्ति में हमें प्रपंच की कोई प्रतीति नहीं होती है। उसी तरह से महात्मा सुषुप्ति में स्थित होकर के जागते रहता है, अर्थात उसको ये प्रपंच दिखता नहीं है। जो प्रपंच हमें दिखता है, अर्थात हमें इस परिच्छिन्नता का अनुभव हो रहा है प्रतिपल। हम आपसे अलग है, आप हमसे अलग है, हम सजीव है, कुछ निर्जीव है, <clears throat> हम मनुष्य है, कोई प्राणी है, पशु है, पक्षी है, कीट है, और हम एक दूसरे से अलग हैं, एक दूसरे से परिच्छिन्न है।
तो कहते हैं कि सुषुप्ति में स्थित होकर वो जागता रहता है, अर्थात उसको ये नानात्व दिखाई देता नहीं है, भिन्नता दिखाई देती नहीं है, परिच्छिन्नता अलगाव दिखाई देता नहीं है। बोले जैसे सुषुप्ति में प्रपंच की प्रतीति नहीं होती है, वैसे ही बोले दुनिया की प्रतीति होती नहीं है। बोले दुनिया की प्रतीति नहीं होती तो क्या वहाँ उसको क्या अंधकार, घोर अंधकार दिखाई देता है? बोले बिल्कुल नहीं, घोर अंधकार की बात नहीं है। बोले तो क्या है? बोले वो अहमता एवं ममता रहित तो हो गया है। जो जैसा है वैसा उसको दिखाई दे रहा है, अर्थात भिन्नता दिखाई देती नहीं है, एकता दिखाई देती है। वही ईश्वर के अनेक विध रूप उसको दिखाई दे रहा है। और सुषुप्ति के अंदर में जो चेतना का लोप हो जाता है, सुषुप्ति में हमारी चेतना नहीं रहती, बहुत कम मात्रा में रहती है। क्योंकि यदि सुषुप्ति में है, हम हमारे नाम पर कोई चिल्लाता है फिर भी हमको सुनाई नहीं देता है। तो कहते सुषुप्ति में जैसे चेतना का लोप हो जाता है, तो बोले चेतना का लोप भी न हो, अर्थात जागता रहे, सुषुप्ति में जागता रहे, चेतना का लोप लोप नहीं हुआ, जागता रहे, पर कुछ देख नहीं रहा है। सुषुप्ति में जागता रहे पर कुछ देख नहीं रहा है वो, अर्थात कुछ देख नहीं रहा माने भिन्नता नहीं दिखाई दे रही है, परिच्छिन्नता उसको दिखाई दे रही नहीं है, उसकी चेतना का लोप नहीं हुआ है, जाग रहा है पर कुछ देख नहीं रहा है। यो जागर्ति सुषुप्तिस्थो यस्य जाग्रन्न विद्यते यस्य निर्वासनो बोधः स जीवन्मुक्त उच्यते। जीवन मुक्त किसको कहते? बोले इसको जीवन मुक्त कहते हैं। तो क्या उसको नारी पुरुष स्त्री कुछ दिखाई नहीं देता है? बोले सब दिखाई देता है, लेकिन कहीं पर वो अहमता एवं ममता से बदा हुआ नहीं है। इसलिए कहा कि सुषुप्ति में स्थित होकर जागता रहता है, जागता रहता है अर्थात उसकी चेतना पूर्ण रूप से है, और बोले कुछ देख नहीं रहा है, कुछ देख नहीं रहा है मानी परिच्छिन्नता नहीं देख रहा है, एकत्व देख रहा है। तो बोले जागृत अवस्था उसमें होती ही नहीं है।
जो ज्ञान सबका है, उसको ज्ञान सबका है कि यह नारी है, यह स्त्री है, यह पुरुष है, यह सजीव है, यह निर्जीव है, यह पशु है, पक्षी है, कीट है, परंतु वासना किसी की नहीं है। ज्ञान सबका है, जीवन मुक्त को। ऐसा मत समझिए कि उसको ज्ञान नहीं है। हमने देखा है जीवन मुक्त को भूख नहीं लगती है क्या? अवश्य भूख लगती है। जीवन मुक्ति कार्य नहीं करता है क्या? अवश्य कार्य करता है। तो बोले कैसे करता है? आप जो कह रहे हैं कि उसको तो जगत मिथ्या लगता है। बोले सुषुप्ति अवस्था में वो जागता रहता है। अभी अभी आप बोले, बोले सुषुप्ति में वो जागता रहता है, अर्थात क्या? बोले सबका तो ज्ञान उसको रहता है, स्त्री पुरुष पशु पक्षी कीट स्थावर जंगम सबका ज्ञान उसको रहता है, परंतु उसमें वासना किसी की नहीं है। वो भिन्न भिन्न प्रकार के व्यंजन भी देख रहा है, भिन्न भिन्न प्रकार के खाने की वस्तुएं देख रहा है, रोटी देख रहा है, चावल देख रहा है, दाल देख रहा है, सब्जी देख रहा है, मिठाइयां रखी हुई है, बूंदी के लड्डू से लेकर भिन्न भिन्न, वो सब कुछ देखता है वो, लेकिन उसको वासना किसी की नहीं है। उदाहरण के रूप से देखे तो बोले आंख जो है वो, आंख का काम है फूल को देखना। आंख हमारा फूल देख रहा है, सामने पुष्पों की माला पड़ी है, सामने फूल पड़े हैं। तो आंख जो है उसका काम है पुष्प को दिखाना। अब उस पुष्प को देख करके उसकी माला बना करके उस पुष्प का माला का माला पहनने की इच्छा हुई, बोले वो आंख का काम नहीं है। आंख तो केवल दिखा देता है कि सामने पुष्प रखे हैं। आंख का काम है फूल को दिखाना, लेकिन उसको सूंघने का, उसको छू ले, उसको स्पर्श कर ले, अरे उसकी माला बना करके हम स्वयं पहन ले, यह काम आंख का नहीं है। यह काम किसका है? बोले बोले यह काम वासना का है। यह वासना यह कार्य करती है। तो बोले ज्ञान का काम है जो चीज जैसी है उसको वैसा ही दिखा देना, जो चीज जैसी है वैसा ही उसको दिखा देना।
लेकिन उस फूल को बोले खाने से क्या क्या लाभ मिलेंगे, वो वैद्यराज का कार्य है, वैद्य बताते हैं। वो औषधि बनाने वाले वैद्य का कार्य है। और फूल देखते ही मन में मोहित हो जाना, वासना का जागृत होना, उदय होना कि हम इस माला को पहने, इसको हम खाए, उसका स्पर्श करें, उसका ग्रहण ले, उसमें खाने की वासना होना, वो सब किसका कार्य है? बोले वो वासना का कार्य है। तो ज्ञानी पुरुष सृष्टि को तो देखते हैं, नहीं देखते हैं ऐसा नहीं है, उनको सृष्टि जैसी है वैसी दिखाई दे रही है, लेकिन सृष्टि के कोई भी व्यक्ति, वस्तु और घटना में उनको वासना नहीं है। कहीं पर अहमता एवं ममता नहीं है, कहीं पर राग द्वेष नहीं है। ज्ञानी पुरुष सृष्टि को तो देख लेते हैं, उनको ज्ञान तो होता है कि यह मिट्टी है, आग है, हवा है, वायु है, मनुष्य है, पशु है, पक्षी है, कीट है, लेकिन उसमें कहीं पर भी उनकी वासना उससे जुड़ी हुई नहीं है। वो भोग में वासना नहीं होती उनके भोग में, वो भोजन करते वासना के कारण नहीं करते हैं, कार्य करते हैं फल की इच्छा से कार्य नहीं करते हैं, फल में आसक्त होकर के कार्य नहीं करते हैं। खाने के समय जो मिला वो खा लिया, पीने के समय जो मिला वो पी लिया। मड़े ते खई मिष्ट हो के कदन्न, रहवो पड़ीवाड़ महले के असन्न, भले चीथरा के रे समी वस्त्र सूत, स्मरीले प्रतिश्वास हे चित्त दत्त। तो कहते अवधूत की सारी इंद्रियाँ ज़िंदा है और फिर भी वो चेष्टा नहीं कर रहा है। सभी इंद्रियाँ ठीक है, ऐसा नहीं कि कोई इंद्रिय में कुछ गड़बड़ी हो गई है, बोले लूला हो गया इसलिए चलता नहीं, ऐसा नहीं है। नेत्रहीन हो गया इसलिए उसको दिखाई नहीं देखता नहीं, ऐसा नहीं है। गुंगा है इसलिए बोलता नहीं है, ऐसा नहीं है। उसकी सभी इंद्रियाँ ठीक पूर्ण रूप से कार्य कर रही है, फिर भी वो निश्चेष्ट होकर के पड़ा है, उसमें प्राप्त और अप्राप्त की बुद्धि नहीं है। जो अपने कर्म से आकर के, कर्म के फल के कारण जो मिल जाता है उसमें वो संतुष्ट संतुष्ट रहता है, क्योंकि वो जानता है जो मुझे दुख भेज रहा है वही सुख भेजने वाला है।
जब परमात्मा मेरे लिए कार्य कर रहे हैं, इतना सोच रहे, तो मुझे स्वयं के बारे में सोचने का कोई गुंजाइश नहीं, मेरे को स्वयं के बारे में सोचने की कोई आवश्यकता नहीं है। वो सर्वथा परिपूर्ण रूप से पूर्ण शरणागत होकर के, अपने स्वरूप में स्थित होकर के, तीनों गुणों का अतिक्रम करके वो आनंद से पड़ा रहता है। तो बोले मैंने अजगर से यह सीखा। अब आगे की बात आती है, समुद्र से क्या सीखा, उसके पहले हम एक भजन का रसास्वाद लेंगे। महाराज से नम्र निवेदन रहेगा, भजन का रसास्वाद कराइए।
मधुमय कमल समा तव चरण, मधुमय कमल समा तव चरण, અમને રાખો સદા તવ ચરણે, અમને રાખો સદા તવ ચરણે. મધુમય કમલ સમા તવ ચરણે, મધુમય કમલ, મધુમય કમલ સમા તવ ચરણે, અમને રાખો સદા તવ ચરણે, અમને રાખો સદા તવ ચરણે. અમતિ મીરે તવ તેજ જગવ જય, અમતિ મીરે તવ તેજ જગવ જય.
अम तिमिरे तव तेज जगव जय अम रुधिरे तव बल पेटव जय। अम रुधिरे तव बल पेटव जय। अम तिमिरे तव तेज जगव जय। अम रुधिरे तव बल पेटव जय। अम अंतर मा तव पद धर जय। अम अंतर मा तव पद धर जय। अमने राखो सदा तव चरणे। अमने राखो सदा तव चरणे। मधुमय कमल समा तव चरणे। मधुमय कमल समा तव चरणे। अमने राखो सदा तव चरणे। अमने राखो सदा तव चरणे। अगाध आकाश समा तव अगाध आकाश समा तव अगाध आकाश समा तव अम चैतन्य बनाव महार्णव अम चैतन्य बनाव महार्णव अगाध आकाश समातव अगाध आकाश समातव अम चैतन्य बनाव महार्णव अम चैतन्य बनाव महार्णव। अमने आप सकल तव वैभव। अमने आप सकल तव वैभव। अमने राखो सदा तव चरणे। अमने राखो सदा तव चरणे। मधुमय कमल समा तव चरणे। मधुमय कमल।
मधुमय कमल समातव चरणे, मधुमय कमल समातव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे। अम तिमिरे तव तेज जगव जय, अम तिमिरे अम तिमिरे तव तेज जगव जय, अम तिमिरे तव तेज जगव जय, अम रुधिरा तव बल पैटव जय, अम रुधिरे तव बल पैटव जय। अम तिमिरे तव तेज जगव जय, अम रुधिरे तव बल पैटव जय, अम अंतर मा तव पद धर जय, अम अंतर मा तव पद धर जय, अमने राखो सदा तव चरणे। मधुमय कमल समा तव चरण, मधुमय कमल समा तव चरण, मधुमय कमल समा तव चरण, अमने राखो सदा तव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे। मधुमय कमल समा तव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे, अमने राखो सदा तव चरणे। कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
कृष्ण कन्हैया लाल की जय। तो बोले आगे समुद्र। अब समुद्र से क्या सीखा? तो कहते हैं, मुनि प्रसन्न गंभीरो दुर्विगायो दुरत्ययः। अनंत पारो यक्षोभ्यः स्तिमितोद इवार्णवः।
मुनि प्रसन्न गंभीरो दुर्वीर्गाह्यो दुरत्यय। अनंत पारो यक्षोभ्य स्तिमितोद इवार्णव। बोली, मुनि कैसा रहता है? बोले, समुद्र की तरह रहता है। बोले, मुनि कौन है? वह मुनि है माने मौन है। मौन मा मुनि जणो मौज माणे। जो मुनि होते हैं वो मौन रहते हैं, प्रसन्न रहते हैं, आनंद में रहते हैं और गंभीर होते हैं। गंभीर अर्थात ऐसा मत समझ लीजिए कि <clears throat> बाहर से गंभीर होते हैं पर भीतर से अत्यंत आनंदित होते हैं वो। अर्थात देखने में अत्यंत निर्मल है, लेकिन गहराई बहुत है उनमें। समुद्र के जैसा, समुद्र समुद्र का जल जो है, समुद्र कितना निर्मल होता है, समुद्र का जल। बोले अपना तन तक दिख जाता है समुद्र के जल में, लेकिन समुद्र के अंदर में गहराई कितनी होती है? कोई ऐसा कह सकता है कि लाओ समुद्र में डुबकी मार करके कुछ निकाल के ले आवे? संभव नहीं है। समुद्र में डुबकी नहीं लगा सकते उसके तलवे में जाकर के कुछ प्राप्त करने के लिए। समुद्र को लांद नहीं सकते हैं, समुद्र का किनारा देख नहीं सकते हैं, समुद्र का अंत नहीं प्राप्त कर सकते, अंत नहीं प्राप्त कर सकते, समुद्र को पार नहीं कर सकते हैं। बस उसी तरह से समुद्र जैसे बाहर से शांत है और भीतर से धीर गंभीर है, उसी तरह से महात्मा लोग बाहर से उनका हृदय एकदम स्वच्छ होता है, निर्मल होता है, प्रसन्न होते हैं, लेकिन वो बहुत गहराई में होते हैं, उनका कोई पार नहीं पाम सकता है। महात्मा को बाहर देख करके मत समझ लीजिए ये महात्मा है या दुरात्मा है। बोले महात्मा का कोई पार क्यों नहीं पाम सकता है? क्योंकि महात्मा कहाँ बैठा है? अपने स्वरूप में बैठा है, सच्चिदानंद में बैठा है। और सच्चिदानंद कैसा है? बोले अनंत है। अपना स्वरूप कैसा है? बोले अनंत है। श्री रामकृष्ण देव के बारे में मास्टर महाशय कहते हैं, ठाकुर आप अनंत है। बस, तो अनंत का कोई पार नहीं पाम सकता है। तो महात्मा अपने स्वरूप में बैठा है, मानी अनंत में बैठा हुआ है। महात्मा के भीतर में डुबकी लगा करके उसके मन को कोई समझ नहीं सकता है, अर्थात उसके मन का पार कोई पाम नहीं सकता है।
क्यों बोले? क्योंकि हम किसी के भी मन को देख सकते हैं, देख सकते हैं माने उसके क्रियाओं को समझ करके, उसके विचारों को समझ करके उसके मन में क्या चल रहा है वो हम, हमें मनोवैज्ञानिक रूप से पता चलता है। On the ground of psychology we can understand what is happening in his mind और in her mind, what type of thoughts she और he has, how far he will work in this direction, how far he will go, how far he will or she will react. We can understand it on the ground of psychological level. हम मनोवैज्ञानिक स्तर पर किसी भी व्यक्ति की क्रिया, उसका व्यवहार, उसके विचार को देख करके, उसके साथ रह करके समझ पाते हैं कि उसके व्यक-, उस व्यक्ति के अंदर में किस प्रकार का, माने किस प्रकार की प्रतिक्रिया आती है, वो कैसे क्रिया करेगा, कहाँ तक वो प्रतिक्रिया करेगा, कैसी कैसी परिस्थिति में वो अपना आप को रख पाएगा, सब कुछ हम समझ सकते हैं। थोड़ा मनोविज्ञान का अनु-, अभ्यास करेंगे तो समझ में आ जाता है। लेकिन महात्मा के मन को आप इस तरह से नहीं समझ सकते हैं। जैसे समुद्र के अंदर में डुबकी लगा करके उसके तलवे में से कुछ निकाल लाना असंभव है, वैसे ही महात्मा की वृत्ति को, महात्मा के भाव को समझना अत्यंत कठिन है। इसलिए श्री रामकृष्ण देव ने कहा, अरे मैं श्री रामकृष्ण देव की जीवनी लिख करके श्री रामकृष्ण देव को कोई एक भाव में आबद्ध करना नहीं चाहता हूं। नरेंद्रनाथ दत्त स्वामी विवेकानंद कह रहे हैं श्री रामकृष्ण देव के बारे में कि मैं श्री रामकृष्ण देव की जीवनी लिख करके श्री रामकृष्ण देव को कोई एक भाव में आबद्ध करना नहीं चाहता हूं। उनके अंदर में अनंत भाव थे, वो कोई एक भाव में आबद्ध नहीं थे। स्वामी ब्रह्मानंद श्री रामकृष्ण देव के मानस पुत्र, वो स्वयं कहते हैं, अरे एक एक दिन में हमने ठाकुर के अंदर में, उनके शरीर में, उनके मन में अनंत भाव देखे, अनेकों भाव देखे। कौन से भाव का हम वर्णन करने जाए? तो महात्मा के मन में कौन सा कौन सा भाव है भगवान के प्रति, वो हमें समझ में नहीं आवेगा। ठाकुर के पास जो कोई भी प्रकार का साधक आता था, चाहे तंत्र साधक ना करने वाला हो या वैदिक साधना या अद्वैत वेदांत का रामायती हो या वैष्णव हो, कोई भी हो, ठाकुर सबका समाधान करते थे। कैसे करते थे? बोले देखो मैं जब कर रहा था तब मुझे भी ऐसा हुआ था, तब मैंने ऐसा किया था। ठाकुर के अंदर में अनंत भाव है।
अरे वो अनंत को देखने की खिड़की है, उनके अंदर में से उस अनंत को देख सकते हैं। वह व्यक्ति है श्री रामकृष्ण देव। इसलिए कहा कि महात्मा लोग जो होते हैं उनके मन को भी कोई, उनके अंदर में कौन सा भाव है कोई किसी को पता नहीं चल सकता है। समुद्र के अंदर में जाकर के अनेक नदियां समा जाती है, अनेक नदियां गिरती है समुद्र के अंदर में, पर समुद्र क्षुब्ध नहीं होता है। वैसे ही महात्मा लोग होते, प्रसन्न गंभीर होते हैं। उसके दिल की याद किसी को, उसके दिल की थाह किसी को मिलती नहीं है। उसके दिल की, उसका दिल की गहराई कहाँ है वो किसी को समझ में नहीं आएगा। उनकी वृत्ति कौन सी है, उनका भाव क्या है, किसी को समझ में नहीं आएगा। उसका अतिक्रमण कोई नहीं कर सकता है। महात्मा के भाव को पार पाना कठिन है, क्योंकि वो परमात्मा से एक है। अब परमात्मा कैसा है? बोले अनंत है। जब परमात्मा अनंत है तो उसके भाव भी अनंत है, क्योंकि वो परमात्मा से एक होकर के बैठा है। संसार के विषय भोग आकर के उसके चित्त में कोई क्षोभ उत्पन्न नहीं करते हैं, कोई लालच उत्पन्न नहीं करते हैं, कोई विचलन पैदा नहीं करते उसके मन में। समुद्र में वर्षा ऋतु के अंदर में कई नदियों का जल समुद्र में गिरता है, लेकिन समुद्र में कभी बाढ़ आई ऐसा सुना आपने? भाई समुद्र में बाढ़ आई है, समुद्र में कभी बाढ़ नहीं आती है। और गर्मी के दिनों के अंदर में सूरज की गर्मी से बोले समुद्र सूख जा रहा है, सूखा जा रहा है, वह भी कभी नहीं होगा। ना गर्मियों में समुद्र सूख जाता है, ना वर्षा काल में सब नदियों का जल समुद्र में गिरता है, तो बोले समुद्र में बाढ़ भी नहीं आती है। तो जैसे नदियों के आने से समुद्र में बाढ़ नहीं आती है, और नदियों के न आने से समुद्र का जल घटता भी नहीं है, कम भी नहीं होता है, उसी प्रकार महात्मा के पास यदि जगत की बहुत सारी चीजें भी आ जाए तो महात्मा खुश नहीं होता है। महात्मा ऐसा नहीं सोचता कि मेरे पास जगत में भोग करने की बहुत सारी चीजें आ गई, बहुत सारे नाम हो गए, पद हो गए, प्रतिष्ठा हो गई, ख्याति विख्याति हो गई, बहुत सारे जगत की सामग्री उनके पास आ गई, तो समुद्र की, समुद्र जैसा बहुत सारी नदियों का जल उसमें गिरता है तो समुद्र बढ़ता नहीं है। वैसे ही महात्मा अपने आप को बड़ा नहीं समझता है जगत की कोई चीजें प्राप्त होने से। उसको कोई पद मिला, प्रतिष्ठा मिल गई, ख्याति विख्याति हो गई, नामना हो गई, बहुत बड़ा आश्रम खड़ा कर दिया, तो महात्मा उसे अपने को बड़ा नहीं समझता है कभी भी, क्योंकि वो जानता है जगत की सब चीजें नश्वर है। अर्थात महात्मा में अभिमान नहीं होता है कुछ पद मिल जाने से, कोई ख्याति विख्याति हो जाने से महात्मा को अभिमान नहीं होता है। वो ऐसा कभी नहीं कहते हम भोग में बड़े हैं, हम अच्छी तरह से भोग कर पा रहे हैं, हमारे पास सुख साधन बहुत हो गए हैं। महात्मा का ये भाव कतई नहीं होता है। देखिए, महात्मा का बड़प्पन तो सुख भोग के साधनों आने से महात्मा का बड़प्पन नहीं होता है। सुख भोग के साधन बढ़ने से बड़प्पन तो दुनिया के संसारी लोग करते हैं कि भाई हमारे पास यह पद नहीं था, अब ये पद आ गया, कीर्ति नहीं थी तो कीर्ति आ गई, प्रतिष्ठा नहीं थी तो अब समाज में हम प्रतिष्ठित हो गए, मकान नहीं था तो हमने गृह के निर्माण का कार्य कर दिया, मकान भी हो गया, संतानें हो गई, संतान भी अभी बहुत ख्यातिवान हो चुकी है, हमारी ख्याति स्वामी जी पूरे नगर में है। तो संसार के भोगों से जो ख्याति प्राप्त होती है, संसार के भोगों से जो आनंद मिलता है और उसमें जो गर्व का अनुभव करता है वो तो संसार ही करता है। महात्मा लोगों के पास यदि ये सब चीजें आ जाती हैं तो महात्मा खुश नहीं होते हैं, उसको लेकर के अहंकार नहीं करते हैं, उसको लेकर हर्षित भी नहीं होते हैं। बोले महात्मा का तो बड़प्पन किसमें होता है? महात्मा का तो बड़प्पन उसके पास कुछ भी न होवे उसमें होता है। महात्मा का बड़प्पन त्याग वैराग्य के अंदर में है। एक साधक था, मैंने महात्मा मैंने संन्यासी हुए होने के लिए आए थे, और एक दिन कुछ चीज खरीदनी थी, तो वो बोले कि ना, वही चीज़ हम खरीदेंगे, वो बेस्ट है, ब्रांडेड है। और उससे बोले सोशल स्टेटस बढ़ता है। तो जिस संन्यासी के सामने वो बोले, उस संन्यासी ने उनको इतना डांटा, उनकी शान ठिकाने लाए कि संन्यासी का स्टेटस है, कोई भोग भुगतना नहीं है। संन्यासी का स्टेटस होता है त्याग और वैराग्य में। संन्यासी का स्टेटस जगत की चीजें इकट्ठा करने में नहीं होता है। संन्यासी का स्टेटस जगत के भोगों में भोग भुगतने के लिए नहीं होता है। वो तो संसारी का स्टेटस होता है, संन्यासी का स्टेटस नहीं होता है। संन्यासी उसमें अहंकार नहीं करेगा, संन्यासी उसमें अपना बड़प्पन का भाव नहीं लावेगा। संन्यासी का बड़प्पन तो त्याग और वैराग्य में होता है। इसलिए तो संन्यासी को हम सम्मान देते हैं। हम सब लोग संन्यासी को वंदन क्यों करते हैं? आप सब लोग संन्यासी महात्मा को वंदन क्यों करते हैं? दो ही कारण से संन्यासी महात्मा को वंदन किया जाता है, उनको सम्मान दिया जाता है। एक है उनका वैराग्य और दूसरा है उनका अपना आध्यात्मिक अनुभव। संन्यासी को उसकी पद प्रतिष्ठा, ख्याति, विख्याति, उसके प्रवचन सुन करके, उसकी कार्यक्षमता देख करके, उसकी वाकपटुता देख करके, उसकी विद्वत्ता देख करके उससे संन्यासी को सम्मान नहीं दिया जाता है। संन्यासी को सम्मान दिया जाता है केवल दो कारण की वजह से। एक है उसका वैराग्य और दूसरा है उसका आध्यात्मिक अनुभव। ज्ञान तो बहुतों के पास होता है, किताबों का ज्ञान। तो कतिपय पुस्तक मुखस्थ कर लिए, कुछ कतिपय भाषाएँ सीख ली तो क्या व्यक्ति विद्वान बन जाता है? वो तो वाग वैखरी शब्द जरी शास्त्र व्याख्यान कौशलम वैदुषाम विदुषाम तद्वत भुक्त न तो मुक्त है। वो जो कह रहा है उसमें उसका अपना आध्यात्मिक अनुभव उसका जुड़ा हुआ है कि नहीं, वह देखा जाता है। वो वैराग्यवान है कि नहीं, सब कुछ रहते हुए एक ही क्षण में सब कुछ छोड़ सकता है कि नहीं, वह संन्यासी है। तो संन्यासी के पास भोग भुगतने की साधन बढ़ भी जाते हैं तो संन्यासी उसके पर अहंकार नहीं करता है। भोग भुगतने के साधन बढ़ गए, आश्रम बढ़ गए, सुख सुविधा के साधन बढ़ गए, तो संन्यासी उसको लेकर कभी अहंकार नहीं करता है, उसको लेकर सुखी नहीं होता है।
वो तो संसारी का बड़प्पन होता है। साधु के पास समृद्धि आई तो वह सोचता है कि अरे ये चीज हमारे पास नहीं आनी चाहिए थी, वह चीज आ गई है। बोले उसको निकालो, उसका वितरण करो। और यदि कोई चीज नहीं आई तो उसको प्राप्त करने के लिए हाय हाय नहीं करता है। बोले हमारे पास ये नहीं मिला, हमें ये नहीं मिला, हमें ये नहीं मिला, उसमें वो अपूर्णता नहीं रहती है। महात्मा को समृद्धि मिलने से अभिमान नहीं होता है और न मिलने से कोई दुख भी नहीं होता है। मिला राज तो क्या, खोया मकान तो क्या, मालूम किस को प्यारे। क्यों? क्योंकि महात्मा क्या है? बोले नारायण परायण है। महात्मा नारायण में बैठा हुआ है अथवा नारायण हो करके बैठा है, इसलिए उसको इस दुनिया की चीजों से कोई मतलब नहीं। दुनिया की चीजें आए या जाए उससे उसको कोई मतलब नहीं है। संन्यासी वह है तो बोले मैंने समुंदर से यह सीखा। अब आगे आता है पतंग से क्या सीखा, वो कल देखेंगे। आज उन्हीं की वाणी उन्हीं के चरणों में समर्पित करते हुए भगवान से प्रार्थना करते हैं, प्रभु हमारे मन की मति गति और रति आपके चरणों में बनी रहे। कृष्ण कन्हैया लाल की जय, भक्त वत्सल भगवान की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, द्वारिकाधीश की जय। ओम नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव हर।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुरेव परं ब्रह्मा। तस्मै श्रीगुरवे नमः। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरम् तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। अनेकजन्मसम्प्राप्त कर्मबन्धविदाहिने आत्मज्ञानप्रदानेन तस्मै श्रीगुरवे नमः। मन्नाथः श्रीजगन्नाथो मद्गुरु श्रीजगद्गुरुः ममात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्रीगुरवे नमः। ब्रह्मानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं ब्रह्मानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं द्वन्द्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम्। द्वन्द्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम्। एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधी साक्षिभूतम्। एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधी साक्षिभूतम्। भावातीतं त्रिगुणरहितं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। सद्गुरुं तं नमामि। सद्गुरुं तं नमामि। सद्गुरुं तं नमामि। सद्गुरुं तं नमामि।
ॐ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयो श्रित्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। नमः श्रीयतिराजाय विवेकानन्दसूरये सच्चित्सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे। आज 15 अक्टूबर है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का जन्मदिन है। 15 अक्टूबर 1931 को, जैसा कि आप जानते हैं, रामेश्वरम नाम के एक छोटे से गांव में रामेश्वरम मंदिर जो शिव जी को अर्पित है, उससे बहुत दूर नहीं इनका जन्म हुआ। और किस प्रकार से समाचार पत्र बेच करके उन्होंने अपनी शिक्षा दीक्षा प्राप्त की, किस प्रकार से अत्यंत गरीबी में उन्होंने अपना जीवन बिताया। परंतु एक मुस्लिम होते हुए भी उनको और केवल मुस्लिम नहीं, अत्यंत निष्ठावान मुस्लिम, जो कि सभी नियमों का पालन करने वाले मुस्लिम, क्योंकि उनके पिताजी स्वयं ही वे एक धर्म गुरु थे, अतः पूर्णतः इस्लाम धर्म को समर्पित। और उनके पिताजी के मित्र थे, वे चुस्त हिंदू थे। उनकी मित्रता के कारण पहले से ही मानो सर्वधर्म समन्वय की भावना बचपन से उनके मन में घुस प्रवेश कर गई और वे एक तरफ कुरान का पाठ करते थे, एक तरफ गीता का पाठ करते थे। उनको कभी ये लगा ही नहीं कि सभी धर्म अलग-अलग हैं या अभी सभी धर्म के बीच में सामंजस्य नहीं है, ऐसी बात क्योंकि नहीं, बचपन से ही उनके भीतर में ये मानो संस्कार डाल दिए थे उनके पिताजी ने। और इस प्रकार का माहौल उधर का था रामेश्वरम का, कि जहाँ पर सभी धर्म के अनुयायी एक साथ प्रेम से रहते थे। तो इस बैकग्राउंड में वे खड़े, वे आगे बढ़े। सर्वधर्म समन्वय की शिक्षा उनको बचपन में मिली। अत्यंत गरीबी में पले। उनको, उनको गरीब लोग किस प्रकार की वेदना से प्रक-, उनको ये जीवन में उसको झेलना पड़ता है दुख, ये सब का खुद ही उसका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस उनको मिला था। और इसीलिए बाद में गरीबों के लिए उन्होंने इतना सोचा और इतना किया। और किस प्रकार से शिक्षा दीक्षा प्राप्त करके एक साइंटिस्ट बनते हुए बाद में डीआरडीओ में गए, इसरो में गए, किस प्रकार से सैटेलाइट जो प्रक्षेपित हुए उसमें उन्होंने भूमिका बजाई, भूमिका महत्वपूर्ण भूमिका बजाई, भूमि तो महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने अदा की। इधर जो पोखरण में जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ उसमें भी महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई। और फिर किस प्रकार से उन्होंने मिसाइल मैन के नाम से प्रसिद्ध हुए पहले तो, और फिर बाद में जब वो डीआरडीओ से उन्होंने रेजिग्नेशन दे करके सभी युवकों से मिलना शुरू किया और बाद में फिर राष्ट्रपति बने तो पीपल्स प्रेसिडेंट के नाम से जो प्रसिद्ध हुए। ये सब डॉक्टर कलाम की जीवनी तो विंग्स ऑफ फायर प्रकाशित हुई है, काफ़ी प्रसिद्ध हुई है, काफ़ी विख्यात हुई है और उसके कई भाषाओं में उसके अनुवाद हुए हैं। विंग्स ऑफ फायर उनकी कई किताबें हैं। सबसे पहली किताब जो निकली थी वो तो इग्नाइटेड माइंड्स, उसमें उन्होंने Rajkot में रामकृष्ण आश्रम की और पोरबंदर में रामकृष्ण मिशन की मुलाकात का जिक्र भी किया है। तो ये doctor A P J Abdul Kalam हमारे देश के एक महापुरुष ऐसे थे, विरल महापुरुष, के जिन्होंने मुस्लिम होते हुए भी भारत के प्रति इतना अधिक उनका लगाव था, भारत माता के प्रति, भारत के भारत के उत्थान के लिए दिन रात वो सपना संजोए रहते थे। एक विरल ऐसा यह पुरुष जिसने किसी को भी ऐसा लगता नहीं था कि वो हिंदू नहीं है या भारतीय नहीं है। एक अत्यंत निष्ठावान हिंदू या भारतीय से भी बहुत अधिक उनकी देश के प्रति, भारत माता के प्रति, भारत के प्रति उनका प्यार था, उनका लगाव था, समर्पित थे, उनकी पूरा उनका समर्पण था, उतनी उनकी सेवा का भाव था और दिन रात परिश्रम करते हुए, बिना अपनी स्वास्थ्य को देखते हुए अंतिम क्षण तक वे देश के लिए काम करते रहे। और ये देश, विशेष करके देश के युवकों को इग्नाइट करना, ये उनका मानो एक मेन मेन उनका उद्देश्य बन गया। How to ignite the young minds of the country, ये उनका मानो उद्देश्य बन गया। तो इस प्रकार से उनका जीवन अत्यंत प्रेरणादायी है। किसी किसी ने कहा है, कुछ ऐसा सुना कि शायद यूनेस्को ने या यूनाइटेड नेशंस ने उनके जन्मदिन को मतलब 15 अक्टूबर को स्टूडेंट्स डे के हिसाब से मनाने का, बनाने की घोषणा की है, पर उसकी पुष्टि नहीं हुई है। पर यदि करे तो अच्छा है, कम से कम भारत में तो कम से कम इसको स्टूडेंट्स डे के हिसाब से, क्योंकि स्टूडेंट्स के साथ उनका एक विशेष लगाव था, विद्यार्थियों के साथ अद्भुत लगाव था। ये हमको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है। विद्यार्थियों को देखने के बाद बस वो सब भूल जाते थे, इतने ओत प्रोत हो जाते थे विद्यार्थियों के साथ बात करते समय। He lost the consciousness of time, space, everything. इतने घुल मिल जाते थे। He was a friend of all the students. तो ये हमने खुद ने देखा है। तो students day, students international students day, world student day या नेशनल स्टूडेंट्स डे के हिसाब से उनके जन्मदिन को मनाया जाए तो कोई अत्यंत उचित होगा। जो भी हो, मनाया जाए कि नहीं, तो उसके बारे में कुछ बातें आज हम लोग जो अनायास से कुछ यादें आ रही है तो इसलिए सोचा। और कई लोग बोलते भी कि आपकी बातें ऐसे इनफॉर्मली सुनिए, परंतु कभी भी हमने उसको अच्छी तरह से पूरा सिस्टमेटिकली हम सुना नहीं, कभी कभी एक आध दो किस्से सुने ऐसा ही। तो अभी तक वैसा अवसर नहीं मिला, तो अभी सोचा कि आज बर्थडे है तो ठीक है, सभी लोगों की इच्छा है तो उस संस्मरण बता दें। तो ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में सबसे पहले ये है करीब 2000 उन, दो, 2000 की बात, ईस्वी सन 2000 की बात है। तो ईस्वी सन 2000 में, आज से 20 साल पहले, एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी, India 2020 a vision of the new millennium, doctor A P J Abdul Kalam और राजम अय्यर ने मिलकर के लिखी थी। तो ये पुस्तक का मैंने रिव्यू पढ़ा एक Gujarati मैगजीन में, और उसमें लिखा था कि कैसे फैक्ट्स एंड फिगर्स के द्वारा ये डॉक्टर कलाम ने प्रमाणित किया है कि हम लोग, हमारा देश विज्ञान के क्षेत्र में, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, कई क्षेत्रों में आगे बढ़ रहा है और यदि हम प्रयत्न करें तो अवश्य हम 2020 तक में we can become a developed country, विकसित भारत बन सकते हैं। उसका प्लान, प्रोग्राम्स, उसका ब्लूप्रिंट, वो सब उन्होंने अपनी किताब में दिया। तो मुझे बहुत ही आनंद हुआ, क्योंकि मेरी भी हॉबी। और फिर दूसरा मैंने जब सुना कि डॉक्टर कलाम ने डीआरडीओ से रेजिग्नेशन दे करके यह सब उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है केवल एक ही कारण कि वे सारे देश में एक लाख युवकों से मिलना चाहते हैं और उनको इग्नाइट करना चाहते हैं, उनके मस्तिष्क को इग्नाइट करना चाहते हैं, उनको प्रेरित करना चाहते हैं देश सेवा के लिए। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था, my faith is in the younger generation, it is they who will work out their my programs. तो स्वामी विवेकानंद की भी श्रद्धा, उनका विश्वास युवा पीढ़ी पर था। इधर डॉक्टर कलाम भी युवा लोगों से मिलना चाहते हैं, यह एक कॉमन लिंक है। और दूसरा, मैं भी स्वामी विवेकानंद की इस बात को याद करके युवकों के बीच में जाता था। तीस साल से चालीस साल से मैं हजारों ऐसे युवा सम्मेलनों में गया, विद्यार्थियों के सैकड़ों स्कूलों कॉलेजों में, इंस्टीट्यूशन में गया, उनके साथ बातचीत करता था, उनके साथ स्वामी विवेकानंद के मैसेज को शेयर करता था। और ये मैं कहता था, स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि भारत फिर से महान बनेगा, इतना महान बनेगा कि इसकी प्राचीन महिमा म्लान हो जाएगी। और स्वामी विवेकानंद की कोई भी बात झूठी नहीं हुई है। He was not an astrologer, वो कोई भविष्यवेत्ता नहीं थे, पर युग दृष्टा थे। और युग दृष्टा के हिसाब से उन्होंने, एक विजनरी के हिसाब से उन्होंने विजन देखा था कि भारत माता पुनः गौरवान्वित रूप से पुनः प्रतिष्ठित हो गई है। तो मैं सब कहता था कि ये बात स्वामी जी की वाणी कभी व्यर्थ नहीं जाएगी।
पर ये विद्यार्थी लोग उसको मानने को तैयार नहीं होते थे। तत्कालीन परिस्थिति को चारों ओर घना अंधकार था, इतना भ्रष्टाचार और कितने प्रकार की समस्याओं से देश जा रहा था, कोई कॉन्फिडेंस लेवल ही नहीं था। सभी लोगों का एकमात्र लक्ष्य था अपने भारत को गाली देना। सब समय सब समय एक ही मात्र लक्ष्य, कैसे भारत को गाली, अरे भारत में इतनी गंदगी, अरे भाई ये है। और अमेरिका में से एक बार जाकर के आ गया, अरे मैं अमेरिका में देखा कितने अच्छे रास्ते, कितना यह है, कितना यह है, क्या है भारत एकदम कूड़ा करकट जैसा है, गंदा है, वो है। सब समय भारत को भारत को गाली देना ये एकमात्र धर्म हो गया था शिक्षित लोगों का, एकमात्र धर्म। तो ये एक प्रकार की नेगेटिव इतनी अधिक थिंकिंग थी कि उसमें मैं जब बोलता था नहीं स्वामी विवेकानंद ने कहा था भारत महान बनेगा, तो कोई सुनता ही नहीं था, उसको इम्प्रैक्टिकल कह बोलता था। पर ये एक अच्छी किताब आई जिसमें फैक्ट्स एंड फिगर्स थे। Yes, India is rising, Swami Vivekananda का सपना सिद्ध हो रहा है। ये बोलने, इससे मेरे को बहुत सुविधा हो गई, एक फैक्ट्स एंड फिगर्स मुझे मिल गए। अब मेरे मन में आया कि डॉक्टर कलाम भी इस प्रकार से स्वामी विवेकानंद के समान युवकों से मिलना चाहते हैं, तो समथिंग is there, सचमुच में इनके भीतर कुछ है तो अवश्य, कुछ न कुछ तो अवश्य है। जबकि उनके भीतर में ऐसे महान प्लान आए हैं तो he is not an ordinary man. तो मैंने सोचा कि इनको स्वामी विवेकानंद के विचारों से यदि प्रबुद्ध कर दिया जाए और अच्छी तरह युवकों से बातचीत कर सकेंगे, उनको प्रबुद्ध कर सकेंगे। ये मेरा इतना ही स्वार्थ था। इसको यदि स्वार्थ बोले तो इतना ही स्वार्थ था कि उनको मिल करके उनको स्वामी विवेकानंद की किताबें देना और उनको किसी भी प्रकार से स्वामी जी का पुस्तक यदि एक बार उन्होंने पढ़ लिया तो किसी की मजाल नहीं है कि स्वामी विवेकानंद की किताब पढ़ने के बाद वो बिना प्रभावित हुए रह सके। तो ये उनके हाथ में देना मेरा था। तो उसके लिए कुछ बहाना तो लगेगा। ऐसे से क्या बना बताऊं, क्या बहाना बनाऊं कि उसको यहाँ बुलाना, बुला लिया जाए, इनविटेशन दिया जाए। पोरबंदर में मैं था इंचार्ज में। तो हम लोगों ने, जैसा कि आप लोग को मालूम है, 26 जनवरी को 2001 को बहुत बड़ा भूकंप आया और पहले ही दिन से हम लोगों ने, जैसा कि रामकृष्ण मिशन की परंपरा है, हमने रिलीफ वर्क शुरू कर दिया। <clears throat> तो पहले तो हमने 3 करोड़ रुपए के हिसाब से प्राइमरी रिलीफ किया, बाकी 17 करोड़ रुपए से हमने 81 स्कूल बिल्डिंग बनाई और 6 कॉलोनी बनाई पूरे गुजरात में, जिसमें से 37 स्कूल का पुनर्निर्माण पोरबंदर जिले में हुआ और 3 कॉलोनी का पुनर्निर्माण पोरबंदर जिले में हुआ। तो उसमें से 37 स्कूल में से हमने सोचा एक आध स्कूल का उद्घाटन डॉक्टर कलाम के हाथ से कराया जाए, that will be the occasion, और फिर उसी बहाने हम उसको स्वामी विवेकानंद की बातें बताएंगे और ये सब करेंगे। तो फिर मैंने उनका फ़ोन लेकर के, फ़ोन कहीं से लिया हमारे स्नेही से, उनको फ़ोन किया।
तो मैंने यही कहा कि डॉक्टर कलाम से मैं बात करना चाहता हूँ। Doctor Kalam, yes I am doctor Kalam speaking. मुझे मुझे लगा कि उसके पीए ने पकड़ा होगा, तो डॉक्टर कलाम खुद नहीं फिर पकड़ी। So simple man, yes I am doctor Kalam speaking. मैंने कहा इस प्रकार से हम लोगों ने स्कूल बनाई है, तो हम, हमारी इच्छा है कि आपके हाथ से उद्घाटन हो। Swami ji, let me think, let me see, my schedule is very tight but I will try to see. ऐसा करके रख दिया। फिर दो तीन बार और भी फ़ोन किया, पर वो बोलते Swami ji I am very busy, as you know I am in on a campaign to meet one lakh students, one hundred thousand students, तो अभी तो मेरा चालीस हज़ार ही हुआ है। तो मैंने कहा हम भी तो स्टूडेंट्स को बुलाएंगे ना, आप क्यों चिंता करते हैं, यहाँ भी आपका टारगेट ही कंप्लीट होगा। ये तब उसमें देखा कि उनको थोड़ा सा उत्साह ज़्यादा बढ़ा, okay okay I will try to come. फिर भी कुछ हुआ नहीं। इस बीच मैंने देखा न्यूज़पेपर में अचानक पढ़ा कि वो आ रहे हैं Rajkot क्राइस्ट कॉलेज के फंक्शन के लिए। तो मैंने सोचा ये अच्छा एक अवसर है पर्सनली उनको इनविटेशन करने के लिए, तो उससे ज़्यादा फर्क पड़ेगा। तो मैं पोरबंदर से Rajkot आया अपने रामकृष्ण आश्रम में, और वहाँ उनको एक मैसेज भेजा हमारे एक परिचित व्यक्ति से जो सब जान, उनके साथ उनका सब कार्यक्रम कर रहे थे। तो उनके साथ मैंने मैसेज भेजा कि इस प्रकार से मैं पोरबंदर से आया हूँ और आपको पर्सनली इनवाइट करना चाहता हूँ, तो मैं आपको कहाँ मिलूँ, एयरपोर्ट में मिलूँ, क्योंकि आए थे कुछ घंटों के लिए, सुबह आए थे, शाम को निकलने वाले थे, तो या तो एयरपोर्ट में मिलूँ या राजकुमार कॉलेज आश्रम के सामने ही राजकुमार कॉलेज है, वहाँ वो पढ़ रह रहे थे, माने just he was staying there just for few hours, तो वहाँ आपके निवास स्थान पर मिलूँ या एयरपोर्ट पर मिलूँ, ये मैंने मैसेज भिजवाया। डॉक्टर कलाम ने मैसेज भिजवाया, Swami ji you are a monk, I should come to meet you, I will come to meet you. मैं तो आश्चर्यचकित रह गया, इतने नम्र स्वभाव के, बोले स्वामी जी आप सन्यासी, आप मुझे मिलने के लिए आएंगे, ये ठीक नहीं दिखता, मैं आपके पास आऊंगा आपको मिलने के लिए। हमारे स्वामी जी को मैंने सब स्वामी जी को बताया, सब स्वामी जी बोले क्या बात करते हो, भारत रत्न डॉक्टर कलाम, उस समय प्रेसिडेंट तो हुए नहीं थे, पर भी उनका बहुत नाम था, he was very popular. ये भारत रत्न डॉक्टर ऐसे ही आ जाएंगे, हम लोगों ने इन्विटेशन नहीं दिया, कोई पत्र नहीं दिया, ऐसे आ जाएंगे। मैं बोले पर आ रहे हैं already on the way to the airport, शाम की फ्लाइट है और अभी पहुंच रहे हैं आधे घंटे में, और सचमुच में आ गए, आ ही गए। हम लोग तो बात करते थे उसको मान ही नहीं रहे थे लोग कि डॉक्टर कलाम कैसे आएंगे, हमने कोई इन्विटेशन नहीं दिया, आ ही गए, अंदर प्रवेश कर दी उनकी गाड़ी। फिर हम लोगों ने पहले तो लाइब्रेरी जो है Ramakrishna Ashrama Rajkot की, उसके ऊपर एक एग्जीबिशन था, वो एग्जीबिशन दिखाया।
तो एग्जीबिशन देखते देखते डॉक्टर कलाम ने कहा, Swami ji they are telling that you can not become a monk because you are not married. वो तो अविवाहित थे, विवाह तो उन्होंने किया नहीं था। तो किसी ने उनको बताया, भाई आपने विवाह नहीं किया तो आप संन्यासी कैसे बनेंगे? मैं भी चकरा गया, क्योंकि हमारे यहाँ रामकृष्ण मिशन नियम है, जो अविवाहित है वही संन्यासी बन सकता है, विवाहित है उनको बोलते नहीं। श्री रामकृष्ण देव ने कहा, कहा है गृहस्थ आश्रम भी बहुत बड़ा आश्रम है, गृहस्थ आश्रम में भी ईश्वर की प्राप्ति हो सकती है। आपने जब गृहस्थ आश्रम स्वीकार किया है तो आप गृहस्थ आश्रम में रहिए। जिन्होंने बहुत छोटी उम्र है अभी तक गृहस्थ आश्रम स्वीकार नहीं किया, उनको संन्यासी बने, उनको ही हम लेते हैं, below twenty five years, maximum thirty, thirty years, unmarried को लेते हैं। अभी यहाँ उल्टी बात ये बोल रहे हैं, बोले स्वामी जी ये लोग मुझे बोल रहे हैं कि मैंने विवाह नहीं किया तो मैं संन्यासी कैसे बन सकता हूँ। तो मैं समझ गया कहाँ समस्या कहाँ हुई है। अब टाइम तो कम था, वो तो एयरपोर्ट जाना था, उनको जल्दी निकलना था, कम शॉर्ट में उनको समझाना था। मैंने कहा you see doctor Kalam, there are two types of flight, one is a hopping flight, one is a direct flight. Hopping flight is brahmacharya ashram, grihastha ashram, vanaprastha ashram and sannyas ashram. ये हॉपिंग फ्लाइट में है तो पहले आपको गृहस्थ बनना पड़ेगा, मैरिज करना पड़ेगा, फिर आप वानप्रस्थ बनेंगे, फिर संन्यास। But there is a direct flight also according to our scriptures, and that is brahmacharya ashram direct to sannyas ashram. And we the monks of Ramakrishna Mission have taken up the direct flight. Oh, I will also take direct flight. <laughs> उन्होंने हंसते हुए कहा। उसके बाद में फिर हमने कहा अरे आप तो ऑलरेडी साधु हैं, you are already monk. Gita में कहा, क्या कहा, जो दूसरों के लिए जो सेवा काम करते हैं वही सच्चे संन्यासी हैं। फिर हमने सोचा कि अब इनको, अ, मंदिर ले जाए नहीं, एक तो पहली बात तो उस समय संध्या आरती हो रही थी, अब, अ, we were hesitating. फिर मैंने पूछा अच्छा would you like to visit the temple? Yes yes Swami ji, yes yes. तो अब हमने क्या किया कि वो फ्रंट में मंदिर के सामने उनके जूते रख दिए, हमने अपने जूते रख दिए और फिर ऊपर चढ़ते गए। और हमने सोचा था बाहर से उ-, अंदर तो सब लोग भक्त बैठे हैं, संन्यासी बैठे हैं, सब आरती चल रही है, तो उनको भी डिस्टर्ब नहीं हो और इनको भी तो देर है, तो इसलिए हमने बाहर से ही खड़े-खड़े, अ, उनको दर्शन करा दिया। और वैसे भी वो जाएंगे, वो सब पसंद करेंगे कि नहीं अंदर जाना, इसलिए हमने बाहर से उनको दर्शन करा दिया। पर वो तो एकदम भीतर चले गए बिना पूछे, और गए तो गा कहाँ तक, एकदम आखिर तक। और आखिर तक जहां पर ये साधु ब्रह्मचारी अपना खंडन भवंदन गीत चल रहा था उस समय, वो संध्या आरती, वहां जाकर के बैठ गए। और बैठे तो बैठे एकदम समाधि में, अरे बाबा रे, ध्यान मग्न हो गए।
अब ये सिक्योरिटी वाले हमको बहुत ये कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप लोग, ये एयरपोर्ट में देर हो रही है, आपने बैठा दिया उनको। तो फिर हम लोगों ने डॉक्टर कलाम को कहा, doctor Kalam getting late for the airport. कोई उसका उत्तर नहीं मिला, दो तीन बार बोला। फिर आखिरी में क्या करे, सिक्योरिटी वाले तो बहुत गर्म हो रहे थे। तब फिर उनको उनका कंधा पकड़ के ऐसा हिलाया, ऐसा हिलाया तो ऐसे ऐसे उन्होंने देखा चारों ओर। फिर कहा, doctor Kalam getting late for the airport. Oh yes yes yes. तुरंत खड़े हुए, दौड़े एकदम, दौड़ करके पूरा मंदिर पार किया। मंदिर पार करके नीचे उतरे, नीचे उतर करके उनके जूते रखे थे उसको हाथ में लिया, हाथ में लेकर के फिर दौड़े, दौड़े और सामने जो गाड़ी खड़ी थी मंदिर के थोड़ा सा दूर में, गाड़ी में बैठ गए पीछे की सीट में, और फिर जूता पहनने लगे। फिर उनको पूछा कि what happened doctor Kalam? Doctor Kalam ने कहा, you see Swami ji, the music was divine, it entered into my ears, then it entered into my heart, and then it entered into my soul, and I was lost. यही शब्द उन्होंने कहा, I was lost. मैं बोले एकदम खो गया था वहां। तो इतना ही कहा। बाद में इग्नाइटेड माइंड्स किताब में उन्होंने लिखा है कि at Rajkot in the Ramakrishna Ashram temple and at Porbandar where Swami ji said both the places I was lost in meditation. पर बाद में दो साल बाद जब स्वामी विवेकानंद का एंसेस्टर प्लेस जहाँ पर स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था उसका बड़ा मेमोरियल बनाया गया, उसको डेडिकेट किया, वो डॉक्टर कलाम के हाथ से डेडिकेशन हुआ। उस दिन की बात है, उस दिन भी अपने लेक्चर में उन्होंने कहा कि रामकृष्ण मिशन के साथ मेरा बहुत गहरा संबंध है, हैदराबाद में भी मैं जाता था और राजकोट में जब गया था और तब तो वहाँ पर मेरे को इतना अच्छा वातावरण मिला, I feel so much vibration. जैसा वाइब्रेशन अभी यहाँ मिल रहा है स्वामी जी के इस मकान में, ऐसा ही वाइब्रेशन मुझे Ramakrishna Ashrama Rajkot में मिला और इतना मुझे, इतनी मुझे वो अनुभूति हुई, and I was lost in meditation. और फिर उन्होंने एक सेंटेंस कहा जो कि उन्होंने इग्नाइटेड माइंड्स में नहीं लिखा है और यहाँ हमको भी नहीं कहा था। उन्होंने कहा, and there during my deep meditation I first time came to the realization that time becomes indeterminate at one stage. कहते हैं पहली बार मुझे ये प्रत्यक्ष अनुभूति हुई कि एक समय ऐसा आता है जब मन समय से पार चला जाता है। जस्ट इमेजिन, इसी को हमारी योगिक भाषा में समाधि कहते हैं, going beyond time space and causation. कि जैसे समाधि अवस्था में फिर समय का भान नहीं रहता है कि समय कितना चला गया। तो डॉक्टर कलाम कहते मुझे भी पता नहीं पड़ा कितना समय चला गया था, but for the first time I came to this realization the time becomes indeterminate. उसका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस मुझे हुआ ये यहाँ पर Ramakrishna Ashrama Rajkot के इस मंदिर में। तो ये समझ सकते हैं कि Ramakrishna Ashrama Rajkot का मंदिर बहुत ही, अ, सुंदर मंदिर है, विग्रह बहुत सुंदर है। रामकृष्ण मठ मिशन के दसवें परमाध्यक्ष वीरेश्वरानंद जी महाराज ने उसकी प्रतिष्ठा की है। उस समय, उस समय जितने भी संन्यासी जीवित थे वे सभी वहाँ पर आए थे। उस समय के ज़माने में ढाई सौ, उस समय तो माने ढाई सौ माने मान लीजिए पूरा ऑर्डर में ही उस समय आठ सौ, नौ सौ संन्यासी थे, तो उसमें से हाफ पूरे Rajkot में थे। उन लोगों की भक्ति प्रार्थना, और ये इतने इतने बड़े बड़े संन्यासी, इतने वरिष्ठ संन्यासी और इतने भक्तिमान, इनकी प्रार्थना से यहाँ प्रतिष्ठा हुई है, तो इसके तो वाइब्रेशन है ही। और श्री रामकृष्ण देव के पवित्र भस्म भी यहाँ पर है, वो भी इसकी, इसका असर है। तो जो कोई भी आता है उसको यहाँ पर कुछ न कुछ तो यहाँ पर वो अच्छी भावना, अच्छी एक अनुभूति होती है। पर देखो, देखिए कि एक पवित्र आत्मा, उसको एक विशेष प्रकार का अनुभव होता है। वैसे तो सभी लोग, कितने लोग रोज आ रहे हैं, पर क्यों डॉक्टर कलाम के समान सबका, सबका mind beyond time space and causation नहीं चला गया? Why? Because of the purity. So I think perhaps he had that purity of mind because of which he could transcend the limitations of time at that stage. Anyway, बहुत अच्छी उनको अनुभूति हुई। उसके बाद मैं गाड़ी में चल रहे थे तो मैंने कहा डॉक्टर कलाम को कि doctor Kalam, I came specially to meet you, to invite you personally, आपको व्यक्तिगत रूप से मैं आपको निमंत्रण देने आया था। तो पोरबंदर में हमको हमारी इच्छा है कि आप वहाँ पर आए। बोले ये Swami ji I will try. और फिर जब मैंने कहा कि will call three thousand youth, तीन हज़ार युवक लोग रहेंगे, तो बस ये Swami ji surely I will try. तब एकदम माइंड उनका चेंज हो गया, बोले श्योरली I will try. उसके बाद में एक दो बार मैंने फिर से उनको, टाइम हो गया, अच्छा, एक दो बार और भी मैंने उनको बोला, बताया, फ़ोन किया, पर बोले Swami ji I am very busy, ऐसा सब बताया। उसके बाद में फिर आ, ऐसा हुआ एक दिन अचानक दोपहर को करीब एक बजे अचानक फोन आया डॉक्टर कलाम का, Swami ji I I am doctor Kalam speaking. मैंने सोचा कि पीए होगा, yes yes please give the line to doctor Kalam, I am doctor Kalam speaking. फिर उन्होंने कहा कि you see Swami ji I am coming to Prasla. Prasla is a place, Prasla जो जगह है पोरबंदर से करीब सौ किलोमीटर होगी उपलेटा के पास। तो बोले वहाँ पर एक बड़ा यूथ कन्वेंशन है, वहाँ मुझे बुलाया है, तो I will have to get down at Porbandar airport. And I remembered you had been telling all so many times to come to Porbandar, तो I will be getting down at Porbandar airport and then go to Prasla. तो मैंने कहा तो बहुत अच्छा है, दैट्स वेरी ग्रेट न्यूज़, तो you must come to Ramakrishna Mission in that case. Yes Swami ji, I am also thinking like that, the time is very short. बोले आई कोई बात नहीं, आप छोटे समय के लिए आइए। बोले flight comes at twelve thirty and three o'clock is the program there, और ड्राइविंग टाइम भी दो डेढ़ घंटा है, तो hardly I will get half an hour. I said doesn't matter, you please come. और इधर तो जब बताया सब पोरबंदर में सब यूथ लोग एकदम पागल हो गए, अरे डॉक्टर कलाम आएँगे, डॉक्टर कलाम आएँगे, बहुत एकदम खुश हो गए। थर्टीन फरवरी 2002 के आने की बात थी और ये सब बातचीत चल रही है फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में। उसके बाद में दूसरे दिन डॉक्टर कलाम का फोन आया, Swami ji I am very sorry, the flight time has changed, now the flight is coming, arriving at Porbandar only at 1:30 P M, so I will have to drive straight to Prasla. There is not a single minute that I can waste in Porbandar. So I think I will have to make a special program for you. मैं बाद में आपके लिए स्पेशल प्रोग्राम बनाऊंगा, अभी तो वो पॉसिबल नहीं है। मैं बोला doctor Kalam, but in the meanwhile all the youth had gone mad out because of joy, अभी ये सुनेंगे तो, तो बहुत उनको निराशा होगी। तो उन्होंने कहा अच्छा, is there any another flight to Porbandar from Bombay? I said no no no, only one flight from Bombay to Porbandar, only one flight. अचानक फिर मुझे एक आइडिया है, but there is a morning flight from Bombay to Rajkot, and if you come to Rajkot will take care of your journey from Rajkot to Porbandar, and then you take lunch with us and then you start for Prasla. Okay Swamiji, that's a good idea, let me think over. फिर तीसरे दिन फिर उन्होंने वही खुद फोन कर रहे हैं, रोज वही फोन कर रहे हैं। तीसरे दिन फिर फोन किया, Swami ji I am coming, I am coming to Rajkot on twelfth February, thirteen February you arrange my visit, my travel from Rajkot to Porbandar, and thirteenth I will, after from there I will go to Prasla. अरे थैंक यू वेरी मच मैंने कहा।
और फिर सचमुच में थर्टी फरवरी टू थाउजेंड टू को वो आए। ट्वेल्थ को मैं रात को उनको मिल लिया कि मैं आपको खुद लेने आया हूँ। Swami ji why you take the trouble, आपने क्यों इतनी तकलीफ ली? अरे किसी को भेज देते, ड्राइवर को भेज देते, it's so simple. बोले yes that could have been possible but I wanted to have interaction with you. मेरे को ऐसा गोल्डन चांस कब मिलेगा आपकी, आपके समान, आपके साथ मुझे ये बातचीत करने का मौका मिलेगा, तो इसलिए मैं खुद ही आया हूँ। Okay okay Swami ji, tomorrow we start at eight fifteen A M sharp. ठीक है, तो मैं सुबह आठ बजे पहुँच गया, राजकुमार कॉलेज जा रहे थे। फिर बस सवा आठ बजे एग्जैक्ट हम लोग निकले और फिर उस बीच में बहुत इतनी सुंदर सुंदर बातचीत हुई है। Rajkot, that was the golden time. इतना टाइम बाद में कोई भी कभी नहीं मिला, because then he became president. President बनने के बाद तो और भी ज़्यादा डिफिकल्ट, मिले बहुत बार, पंद्रह बीस बार, आधा घंटा मिले, पंद्रह मिनट मिले, पर ये जो तीन घंटा हमको मिला है और हम दो केवल, किस और कोई नहीं, इतनी सारे बातें हुई है, बहुत मज़ेदार बातें हुई है। ये सब कल कल कर करेंगे, आज यहीं समाप्त करें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।